हेलो, नमस्कार, वनकम, सत श्री अकाल, आप सभी का स्वागत है आपके अपने ही channel Magnet Brains IIT JEE NEET में। मेरा नाम है सत्यम शर्मा और आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले हैं अपने practice questions पार्ट टू को, जहां पर हम 25 क्वेश्चंस और आपके सामने लेकर आएंगे। पिछले लेक्चर में यानी कि पार्ट वन में हमने 25 क्वेश्चन सॉल्व किए, जिसमें हमने बेसिक बेसिक लेवल को क्वेश्चन बेसिक बेसिक लेवल के क्वेश्चंस को सॉल्व किया है। आज के लेक्चर में हम कुछ अच्छे क्वेश्चंस भी आपके सामने लाएंगे। देखो, ये practice questions का जो महत्व है, जो इंपॉर्टेंस है, वो इसलिए है कि <clears throat> जब आप इनको करके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व करने जाओगे तो आपको समझ में आ जाएगा कि जिन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस आपने की है वैसे ही क्वेश्चन से आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी बन जा रहे हैं। आई बात समझ में? हाँ सर, समझ में आ गई है। तो क्या आप तैयार हैं पूरे जोश के साथ वापस 25 क्वेश्चंस को सॉल्व करने के लिए practice questions पार्ट टू के? हाँ सर, हम तैयार हैं। तो आपको पता है कि NEET के लिए Magnet Brains ने कोर्स का मॉड्यूल तैयार किया हुआ है, जहां पर हम कोशिश करते हैं कि आपके प्रिपरेशन का बेस इतना स्ट्रांग हो जाए कि आपको कभी भी क्वेश्चन, कभी भी आपको एग्जाम से डर ना लगे। आई मेरी बात समझ में? प्रैक्टिस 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 प्रैक्टिस, और प्रैक्टिस से आपकी एकदम प्रिपरेशन क्या हो जाएगी, स्ट्रांग हो जाएगी। यहाँ पर हम आपको प्रोवाइड कराते हैं टॉपिक वाइज एक्सप्लेनेशन वीडियोस, उसके साथ साथ आपको दी जाती है डीपीपी। डीपीपी आपको डाउनलोड करनी पड़ती है वीडियोस के डिस्क्रिप्शन में जो दी रहती है लिंक, उससे जैसे ही आपके पास डीपीपी आ जाती है, डीपीपी का सोल्यूशन आप अगले दिन पा जाते हो। वैसे अगर आपको कोशिश करनी है तो ये करनी है कि पहले आप डीपीपी खुद से सॉल्व करो, नहीं बने तो आप अपने दोस्तों को शेयर करो, अगर उनसे भी ना बने तो फिर आप डीपीपी का सोल्यूशन आकर देख लो। उसके बाद चैप्टर वाइज एमसीक्यूज आपको कराए जाते हैं, पीवाईक्यूज आपको दिए जाते हैं, डाउट सॉल्विंग सेशन होता है। ये डाउट आप कैसे भेज सकते हो हम तक, जो हमारे लेक्चर्स आपके सामने आते हैं उनके डिस्क्रिप्शन में एक लिंक होती है Ask Your Doubt की, उस पर आपको जाना है और अपने डाउट पूछ लेना है। वो डाउट आपको संडे को क्या कर दिए जाएंगे, क्लियर कर दिए जाएंगे, है ना। कभी कभी ऐसा हो सकता है भाई संडे को नहीं आ पाया तो आपको एक रिकॉर्डेड सेशन भी दिया जा सकता है, टेंशन मत लेना, डाउट आपके पूरे किल हो जाएंगे। वीकली टेस्ट पेपर भी आपको दिया जाएगा, गाइडेंस आपको दिया जाएगा, मोटिवेशन आपको दिया जाएगा। अच्छा, जैसे जैसे एग्जाम अप्रोच होने लग जाएंगे तो आपको chapter wise one shot videos भी दिए जाएंगे। और भैया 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 ऑनलाइन टेस्ट सीरीज भी आपको दी जाएगी, जहां पर आप जज कर पाएंगे कि आपकी प्रिपरेशन कैसी चल रही है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से, मतलब छब्बीसवें क्वेश्चन से। A man throws a ball vertically upward and it rises through 40 meter and returns to his hands. What was the ascent initial velocity? मतलब initial velocity ऊपर फेंकने वाली निकालनी है आपको। और how much time it remained in the air, कितने टाइम के लिए वो हवा में रही, टाइम ऑफ फ्लाइट आपको निकालना है। क्या क्या निकालना है, यू आपको निकालना है क्या होगा, और टाइम ऑफ फ्लाइट यानी कि टू टाइम्स ऑफ टी निकालना है, यानी कि time of ascent plus time of descent आपको निकालना है। पहले तो बना लो डायग्राम, क्या बोलना चाहते हैं वो, वो ये बोलना चाहते हैं कि ये आपका बेस है, यहाँ से आपने बॉल पकड़ी, यहाँ से आपने बॉल पकड़ी, अरे रे, यहाँ से आपने बॉल पकड़ी और बॉल को आपने फेंक दिया ऊपर की तरफ, ये फेंक दिया, अरे ए ए ए फेंक दिया ऊपर की तरफ, बॉल नीचे आ गई, ये आ गई बॉल नीचे।
ठीक है ना। अच्छा, इसने इस दौरान एक मैक्सिमम हाइट अचीव करी, एक इसने इस दौरान एक मैक्सिमम हाइट अचीव कर ली, एच मैक्स। क्या अचीव कर ली? एच मैक्स हाइट अचीव कर ली है। ये जो हाइट है, <clears throat> ये जो हाइट है इसका फॉर्मूला आपको पता होगा, वो है U square by two G. याद आया? एच की वैल्यू आपको दी गई है 40 मीटर, यू की वैल्यू आपको कितनी दी गई है, U U U U U तो निकालना है सर। अच्छा, divide by two times of G की वैल्यू मैंने 10 ले ली, तो ये कितना हो जाएगा, U square is equals to root eight hundred. यही हुआ कि नहीं? ये देखो 800 हुआ, हाँ सर हो गया। यहाँ से यू की वैल्यू कितनी निकल आएगी, यू की वैल्यू निकल आएगी twenty root two metre per second, ये आ जाएगी twenty root two metre per second. और टाइम की वैल्यू भी आप चेक कर लीजिए कितनी आएगी, तो t is equals to two times of U by G, याद आया formula, two times of twenty root two divide by ten, कितना हो गया, जीरो से जीरो कट गया, कितना आ गया फोर रूट टू, यानी कि फाइव पॉइंट सिक्स फाइव सेकेंड, ये आ गया आपका टाइम ऑफ फ्लाइट। तो आंसर हो गया कितना, सी। आंसर कितना हो गया, सी हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, a lift is coming from eighth floor and is just about to reach fourth floor. अच्छा अच्छा, एट्थ फ्लोर से आ रही है फोर्थ फ्लोर पे, एट्थ फ्लोर से आ रही है फोर्थ फ्लोर पे, ठीक है, एट्थ फ्लोर से आ रही है फोर्थ फ्लोर पे। A lift is coming from eighth floor and is just about to reach fourth floor. Taking ground floor as the origin and positive direction upward for all quantities, which one of the following is correct? Upward direction को आपको पॉजिटिव लेना है, अपवर्ड डायरेक्शन को पॉजिटिव लेना है, डाउनवर्ड डायरेक्शन को आपको नेगेटिव लेना है। ये बात आप ध्यान से समझिएगा। ये एट्थ फ्लोर से आ रही है, कहाँ जाकर रुकेगी? फोर्थ फ्लोर पर जाकर रुकेगी। किस पर जाकर रुकेगी? फोर्थ फ्लोर पर जाकर रुकेगी। अगर नीचे की तरफ जा रही है तो ऑब्वियस सी बात है वेलोसिटी की डायरेक्शन ये होगी, और जैसे ही एट्थ से जाएगी वो फोर्थ फ्लोर तक, तो फोर्थ फ्लोर तक आते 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 उसको अपनी स्पीड कम करनी पड़ेगी। अगर स्पीड कम करनी है मुझे इसकी, तो मुझे एक्सेलरेशन की डायरेक्शन ये रखनी पड़ेगी या ये रखनी पड़ेगी। अगर मैं एक्सेलरेशन की डायरेक्शन नीचे की तरफ रखता हूँ तो वेलोसिटी को सपोर्ट कर जाएगा वो और वेलोसिटी बढ़ने लग जाएगी लिफ्ट की। तो नीचे की तरफ नहीं हो सकती एक्सेलरेशन की डायरेक्शन, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन होगी ऊपर की तरफ, ठीक है। और डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? नीचे की तरफ। डिस्प्लेसमेंट कहाँ हो रहा है? नीचे की तरफ। तो आप देखो डिस्प्लेसमेंट तो नेगेटिव है, पक्की बात है, वेलोसिटी भी क्या है? नेगेटिव है, पक्की बात है, नीचे की तरफ है, और एक्सेलरेशन ऊपर की तरफ है, तो एक्सेलरेशन पॉजिटिव है, तो आंसर आ गया ए। आई होप आपको ये बात समझ में आ गई होगी। अरे समझे कि नहीं समझे? बहुत बेसिक तरीका था, कुछ नहीं सोच, कुछ नहीं, बस एक चीज एक्सेलरेशन का ध्यान आपको रखना है कि जब लिफ्ट एट्थ फ्लोर से फोर्थ फ्लोर की तरफ आएगी तो धीरे धीरे अपनी स्पीड कम करती जाएगी, तभी तो रुकेगी ना वो फोर्थ फ्लोर पर आके। अरे लिफ्ट जब ऊपर से नीचे आएगी तो उसको रुकना पड़ेगा ना भाई फोर्थ फ्लोर पे। अगर पता चला फोर्थ फ्लोर पर रुकने की जगह और तेजी से वो निकल गई तो क्या मतलब, कोई मतलब नहीं है लिफ्ट का। ठीक है, चलिए बहुत बढ़िया, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। The velocity of the particle at any time t is given by this. At what time its velocity is maximum? V is equals to Three to ज़ा six t minus two t square metre per second. At what time is its velocity is maximum? अच्छा, वेलोसिटी मैक्सिमम कब होगी? तो मैक्सिमम मिनिमम का कंसेप्ट हमें बहुत अच्छे से आता है। हम क्या करेंगे, dv by dt निकाल के उसको जीरो से इक्वेट कर देंगे। dv by dt निकाला हमने सिक्स माइनस टू टू ज़ा four t is equals to zero, तो सिक्स माइनस फोर टी, तो six is equals to four t, तो टी की वैल्यू कितनी आ गई, सिक्स बाय फोर, दो दूनी चार, दो तिया छः, यानी कि डेढ़ सेकेंड। कितनी आ गई value, one point five seconds, one point five seconds. Okay very good, आगे बढ़ते हैं भाई। ये तो बहुत आसान क्वेश्चन था। If the velocity of a car is given by, हाँ ये अच्छा क्वेश्चन है, ये अच्छा क्वेश्चन है, उससे तो अच्छा है। क्या बोल रहा है, अब velocity, if velocity of a car is given by v is equals to, v is equals to one fifty minus ten x की power one by two metre per second. If car retards their motion by applying brakes, then what will be the acceleration? Then what will be the acceleration? अच्छा आ जाओ, एक्सेलरेशन जो होता है उसका x के साथ क्या रिलेशन होता है, v dv by dx, याद आया? हाँ कि ना? हाँ सर, ये रिलेशन होता है। तो क्यों ना मैं dv by dx निकाल लूं। dv by dx में ऐसे निकाला जा सकता है बहुत आसानी से। ये देखो कैसे निकालोगे, वन बाई टू आगे, वन बाई टू उतर के आगे, इसको एज इट इज मान लिया, इसको हमने क्या मान लिया है, कैपिटल एक्स मान लिया है, तो capital X as it is हम ऐसे लिख देंगे, प्लस इसके अंदर का डिफरेंशिएशन होगा क्योंकि अंदर भी एक एक्स है, तो इसका डिफरेंशिएशन जब आप करोगे, अच्छा इसकी पावर वन बाई टू है तो one by two minus one तो हो ही जाएगा, ये तो आपको पता होगा, प्लस इसका डिफरेंशिएशन मतलब मल्टीप्लाई में इसका डिफरेंशिएशन वो कितना हो जाएगा, वो हो जाएगा माइनस टेन। हम्म हाँ हाँ सर एकदम बढ़िया, dv by D x की वैल्यू आ गई। चलो v की वैल्यू आपके पास ऑलरेडी है, वो कितनी है, 150 माइनस टेन एक्स की पावर वन बाय टू। इसको और सिंप्लीफाई करो कितना होगा, ये टू से कट गया, कितना आया minus five, one fifty minus ten x की power minus one by two, ठीक है ना। ओके सर, तो अब यहाँ पर आप बताइए एक्सेलरेशन क्या होगा, acceleration is equals to v, v की वैल्यू है वन फिफ्टी माइनस टेन एक्स की power one by two minus ten x की पावर वन बाई टू। अच्छा, और d v by d x की वैल्यू कितनी है, minus five, minus five divided by one fifty minus ten x, या ऊपर ही लिख रहने देता हूँ, ऊपर ही लिखे रहने देता हूँ, minus five one fifty minus ten x की पावर माइनस वन बाई टू। अब आप देखो ये वन बाई टू है, ये माइनस वन बाई टू है, तो पावर क्या होगी, ऐड हो जाएगी। ये देखो, नहीं नहीं, अरे ये माइनस नहीं है, ओहो, अगर आपको ये लग रहा है कि मैंने माइनस कर दिया, ये माइनस नहीं है भैया, ये माइनस नहीं है, ये मल्टीप्लाई में है। ये क्या है भाई, ऐसे मल्टीप्लाई में है, माइनस फाइव ऐसे साइड में लिख लो आप।
ठीक है ना। तो यहाँ पर पावर वन बाई टू है, यहाँ power one by minus one by two है, तो ये ऐड होगी, पावर जीरो हो जाएगी तो वैल्यू वन हो जाएगी, तो एक्सेलरेशन किसके बराबर आ जाएगा, minus five metre per second square के बराबर। समझे कि नहीं समझे? अरे एक एक्स की पावर वन बाई टू है और यहाँ एक्स की power minus one by two है, तो कितना हो जाएगा, एक्स की पावर जीरो हो जाएगा ना, उसकी वैल्यू वन हो जाएगी। यही चीज़ तो बोल रहा हूँ, इसकी वैल्यू देखो, इसकी वैल्यू देखो, पावर वन बाई टू है, माइनस वन बाई टू है, पावर एड ऑन हो जाएगी तो पावर जीरो पहुंच जाएगी और आंसर कितना आ जाएगा, वन इंटू माइनस फाइव, तो आंसर आ गया minus five metre per second square. ये आ गई किसकी वैल्यू, <clears throat> क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन का आंसर। क्वेश्चन नंबर थर्टी को देखते हैं। A bus begins to move with an acceleration of one meter per second square. यार ये क्वेश्चन तो हमने किया है, यार क्वेश्चन तो हमने किया है, बहुत बार किया है, नहीं किया है क्या? हाँ ये क्वेश्चन तो हमने किया है ना प्रैक्टिस, पक्का नहीं किया है सर, कहाँ किया है? हंड्रेड परसेंट करके देखें। देखो अगर आपने किल शॉट वीडियोस देखे होंगे तो किल शॉट वीडियोस में भी मैंने ये क्वेश्चन आपको कराया है, है ना। अब क्या होता है ना, अब इतनी सारी चीज़ें हम आपको कराते रहते हैं तो हमको कहीं ना कहीं क्वेश्चन से दिमाग में आ जाता है कि अच्छा ये क्वेश्चन हमने वहाँ तो कराया था, यार क्वेश्चन हमने यहाँ तो कराया था। अब दिमाग है यार, दिमाग को कैसे रोकें, दिमाग में तो चला गया वो क्वेश्चन, अब कैसे रोकें, याद आ रहा है भाई ये क्वेश्चन मैंने किया हुआ है या करवाया हुआ है आपसे। अब bus begins to move with an acceleration of one metre per second square. Bus, bus क्या है ये, एक बस है, क्या है ये, बस है, ठीक। इसको मैं एक सड़क पर छोड़ देता हूं। रिलेटिव मोशन से आप कर सकते हो, वैसे तो नॉर्मल तरीके से भी आप कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। हाँ, हम्म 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 हम्म। A bus begins to move with an acceleration of one meter per second square. Acceleration आपको दिया है one metre per second square. Initial velocity इसकी क्या है, जीरो है। पीछे एक लड़का खड़ा हुआ है भाई, पीछे क्या खड़ा है, एक लड़का खड़ा हुआ है। इसकी दूरी आपको कितनी दी हुई है बस से, 48 मीटर्स। बस से कितना दी, दूर दिया हुआ है, 48 मीटर दूर दिया हुआ है। अच्छा, starts running at 10 metre per second. अच्छा, और इसकी वेलोसिटी आपको कितनी दी हुई है भाई, इसकी वेलोसिटी आपको दी है 10 मीटर पर सेकेंड, और ये कांस्टेंट वेलोसिटी से चल रहा है आई थिंक, क्योंकि इसके एक्सेलरेशन के बारे में कुछ भी बोला नहीं गया है। वो पूछ रहा है the man will be able to catch the bus, man will be able to catch the bus. अब देखो आप इसको नॉर्मल से नॉर्मल तरीके से भी कर सकते हो ग्राउंड के फ्रेम से, और जाकर आप मूविंग फ्रेम में भी बैठ सकते हो, बस के फ्रेम से भी बैठकर कर सकते हो, यानी कि रिलेटिव वेलोसिटी के कंसेप्ट से भी सॉल्व कर सकते हो। तो रिलेटिव वेलोसिटी अब हम सीख गए हैं, तो क्यों ना रिलेटिव वेलोसिटी का यूज करें, उससे हमारे थोड़ी स्टेप्स बच जाते हैं, जल्दी क्वेश्चन सॉल्व हो जाता है। तो अगर मैं बस पर जाकर बैठता हूँ, पहले मैं ग्राउंड पर बैठ के देखता था मोशन, अब मैं क्या किया, आ, मैंने क्या किया, मैं बस पर जाकर बैठ गया। जैसे ही आप ग्राउंड फ्रेम से मूविंग फ्रेम में गए, जैसे ही आप ग्राउंड फ्रेम से मूविंग फ्रेम में गए, अब आप ऑब्जर्वर यहाँ बन गए हो जाकर। ग्राउंड फ्रेम से जब आप मूविंग फ्रेम में जाते हो तो आपको उस मूविंग फ्रेम को रेस्ट पर लाना पड़ता है, उसकी वेलोसिटी उल्टा करके ऐड करते हो, या उसका जो भी है वेलोसिटी है, एक्सेलरेशन है, सब उल्टा करके ऐड हो जाता है। तो अगर ऑब्जर्वर आप यहाँ पर बन गए हो, यहाँ ऑब्जर्वर बन गए हो बैठ के, तो उसको रेस्ट पर लाना जरूरी है। तो आप क्या करोगे, इसका एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में वन मीटर पर सेकेंड स्क्वायर था, तो आप इसका एक्सेलरेशन यहाँ पर one metre per second square add कर दोगे।
वेलोसिटी तो वहाँ पे जीरो थी, यहाँ भी जीरो, कोई दिक्कत नहीं है। अब एक्सेलरेशन आपने यहाँ पर ऐड किया उल्टा करके, तो आपको यहाँ पर भी क्या करना पड़ेगा, उल्टा करके ऐड करना पड़ेगा। आई मेरी बात समझ में? हाँ सर। इसके कारण आपने जो क्या, इसके कारण आपने इस फ्रेम को क्या कर लिया है, आप रेस्ट पर ले आए हो। मैंने आपको बोला था ना कि जब भी ऑब्जर्वर को आप देखते हो तो ऑब्जर्वर हमेशा किस पर होता है, रेस्ट पर होता है। ऑब्जर्वर हमेशा रेस्ट पर होता है। तो आप अपने ऑब्जर्वर को उठाकर ग्राउंड से मूविंग फ्रेम में ले आए। भाई मूविंग फ्रेम में ले जाओ कोई मतलब नहीं है, लेकिन आपको उसको रेस्ट पर लाना पड़ेगा। ग्राउंड फ्रेम से मूविंग फ्रेम में अगर आप जाते हो तो मूविंग फ्रेम की हर वेलोसिटी या जो एक्सेलरेशन होता है वो उल्टा करके आप ऐड कर देते हो हर ऑब्जेक्ट में। तो आपने इसमें तो किया ही किया, उसमें भी कर दिया। अब ये किस पर आ गई है भाई, रेस्ट पर आ गई है। तो हम यहाँ पर सिर्फ बैठ कर देख रहे हैं और बस क्या कर गई है, रुक गई है अब हमारे रिस्पेक्ट में। खुद सोचो ना कि आपने बस को क्या कर दिया है, रेस्ट पर आप ले आए हो, तो अब बस रुकी हुई है। ये जो इंसान है ये 48 मीटर डिस्टेंस कवर करना चाहता है, ठीक है ना। इसके पास स्पीड है 10 मीटर पर सेकंड की इस डायरेक्शन में, बट इसके पास एक्सेलरेशन इस डायरेक्शन में, तो धीरे धीरे करके इसकी वेलोसिटी कम होगी और फाइनली कितनी हो जाएगी, जीरो हो जाएगी। बट वो जीरो कहाँ होनी चाहिए, बस तक पहुँचने पे। बस के पहले पहुँचने से अगर जीरो हो गई तो बस को ना टच कर पाएगा, वो बस को ना कैच कर पाएगा। उसको बस को कैच करना है, मतलब इसकी जो वेलोसिटी जीरो होनी है वो कम से कम तब जीरो हो जब वो बस तक पहुँच जाए, ताकि वो तुरंत बस को पकड़ ले। समझे कि नहीं, ये क्या है, कंसेप्ट है। चलिए भाई, तो मुझे निकालना है टाइम, तो S is equals to U T plus half A T square, ये फॉर्म लगाऊँगा। कितना डिस्प्लेसमेंट करना है भाई, 48 मीटर का डिस्प्लेसमेंट करना है, ठीक है। इनिशियल वेलोसिटी कितनी है, 10 मीटर पर सेकेंड, टाइम हमें पता नहीं है, माइनस हाफ इंटू एक्सेलेरेशन इस डायरेक्शन में था इसलिए माइनस ले लिया मैंने, 1 मीटर पर सेकेंड इन इंटू टी का square, 1 metre per second square होना चाहिए। चलिए इसको 2 से मल्टीप्लाई कर देता हूं तो ये हो जाएगा 96 minus 20, 96 is equals to twenty T minus T square. इसको इधर ले जाओ भाई, इसको इधर ले जाओ तो ये कितना हो जाएगा, हे भगवान नीचे क्यों गिर गया pen, T square minus twenty T plus ninety six is equals to zero, forty eight into two ninety six ना। हाँ, अब आप इसे सॉल्व करेंगे, इसके रूट्स निकालेंगे तो आपको टी की दो वैल्यू मिलेगी, एक आठ और एक बारह, क्योंकि हमने क्वेश्चन सॉल्व किया, मैंने आपको बताया ना, मुझे याद है कहीं ना कहीं या तो क्रैश कोर्स में क्वेश्चन मैंने आपको कराया है या तो कहीं और, लेकिन हाँ मुझे पता है क्वेश्चन हमने आप, हमने आपके साथ डील किया है। मुझे तो ये भी पता है कि अगर इससे पूछा जाए मिनिमम वेलोसिटी कितनी होगी तो वो होती है u greater than root two A D, इतनी होनी ही चाहिए। मुझे तो ये भी याद है, हमने क्योंकि सॉल्व किया है इसको, ठीक है। तो टाइम की वैल्यू आएगी आठ सेकंड और बारह सेकंड, तो वो पूछ रहा है कि वो कब कैच कर लेगा बस को, आठ सेकंड में करेगा, फिर दूसरी बार बारह सेकंड में भी मिलेगा, मतलब ऐसा हो सकता है कि आठ सेकंड में टच करे, है ना, आके टच करे और उतने में बस एक्सेलेरेट करके आगे निकल जाए और फिर ये बारह सेकंड में वापस पहुँच जाए, दो बार हो सकता है। लेकिन हम पहली बार को ही आंसर मान लेंगे, तो t is equal to eight second is your answer. आठ सेकंड में वो पहली बार बस तक पहुँच जाएगा। Very good, next question.
An elevator car whose floor to ceiling distance is, अरे बहुत ही शानदार क्वेश्चन है यार ये तो। An elevator car, an elevator car whose floor to ceiling distance is equal to 2.7 meter starts ascending with a constant acceleration 1.2 meter per second square. दो सेकंड बाद दस, uh, after 2 second after the start a bolt begins falling from the ceiling of the car. Find the free fall time of bolt. Find the free fall time of bolt. आइए भाई समझेंगे बहुत प्यार से। मैं यहाँ पर दो बार एलिवेटर बनाना चाहता हूँ। एक बार एलिवेटर मैंने ये बनाया और एक बार मैंने एलिवेटर ये बनाया, ठीक, और एक बार और बना देता हूँ लेकिन दूसरे उससे, ठीक है, नहीं इसी से बना देता हूँ। हाँ चलिए, अरे बेटा, अरे बेटा, हाँ ठीक, समझिएगा, बहुत प्यार समझिएगा, धीरे धीरे समझिएगा, कोई जल्दबाजी मत कीजिएगा। एन एलिवेटर कार यानी कि एलिवेटर लिफ्ट की बात हो रही है, floor to ceiling distance is 2.7 metre. यहां से लेके यहां तक का डिस्टेंस कितना है, 2.7 मीटर है, ठीक है sir, okay. Starts ascending with a constant acceleration of 1.2 metre per second square. Acceleration आपको कितना दिया है, 1.2 मीटर पर सेकंड स्क्वायर, ओके। दो सेकंड बाद, 2 second after the after the start a bolt begins falling from the ceiling of the car. दो सेकंड बाद क्या होगा पहले तो आप मुझे बताओ। मान लीजिए लिफ्ट यहां पे थी, है ना, this is the initial condition, ठीक है ना। दो सेकंड बाद लिफ्ट ऊपर पहुंच जाएगी, दो सेकंड बाद लिफ्ट ऊपर पहुंच जाएगी, तो this is the final condition. Lift यहां तक आ चुकी है, मतलब कितना डिस्प्लेसमेंट दिखा दिया लिफ्ट ने, मान लीजिए एस डिस्प्लेसमेंट दिखा दिया, इतना ऊपर लिफ्ट दो सेकंड में आ गई है, ठीक है। अब यहां पर क्या हुआ, दो सेकंड बाद यहां पर बोल्ट क्या कर गया, नीचे की तरफ गिर गया। ऊपर से बोल्ट खुला और बोल्ट खुल के नीचे की तरफ गिरेगा, देखना ध्यान से देखना। <clears throat> Two second after the start a bolt begins falling from the ceiling of the car, ठीक है। Find the free fall time of bolt, find the, find the free fall time of the bolt. ये तो क्या टंग ट्विस्टर हो जाता है। चलिए देखते हैं, ये बोल्ट है। अभी मैं ग्राउंड फ्रेम से जब देखता हूँ, जब मैं ग्राउंड फ्रेम में बैठा हुआ तो मुझे क्या दिखाई दे रहा है जरा समझना। ये मैं ग्राउंड फ्रेम में बैठा हुआ हूँ और मुझे ग्राउंड फ्रेम से क्या दिखाई दे रहा है जरा समझना। ग्राउंड फ्रेम से मैं क्या देखता हूँ कि जब लिफ्ट ऊपर जा रही है तो लिफ्ट पर ही बोल्ट है। अब भैया जो लिफ्ट की वेलोसिटी हो जाएगी वही बोल्ट की भी वेलोसिटी हो जाएगी, है ना। ग्राउंड फ्रेम से क्या देख रहा हूँ मैं वही बता रहा हूँ आपको। तो मुझे दिख रहा है कि बोल्ट के पास ऊपर के डायरेक्शन में एक वी वेलोसिटी हो जाएगी। अच्छा, वही वी वेलोसिटी किसकी है, वही वी वेलोसिटी इस लिफ्ट की भी है, इसलिए बोल्ट की वेलोसिटी we ऊपर की तरफ हो गई। फिर क्या होगा, फिर ये होगा कि बोल्ट ऊपर से घूम कर ऐसे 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 घूम कर नीचे की तरफ आएगा, यही होने वाला है, हाँ सर। और मुझे ग्राउंड फ्रेम से ये दिख रहा है कि इस पर लगातार <clears throat> नीचे की तरफ ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन क्या कर रहा है, एक्ट कर रहा है। ये बात समझ में आई? हाँ सर समझ में आ गई। लेकिन क्या है, ग्राउंड फ्रेम से क्वेश्चन थोड़ा करना जरा सा जरा सा मुश्किल है। अगर मैं यहाँ से उठकर चला जाऊँ किसमें, एक्सेलरेटेड फ्रेम में, लिफ्ट के अंदर जाकर बैठ जाऊँ, तो ये क्वेश्चन थोड़ा आसान हो जाता है, स्टेप्स कम हो जाते हैं क्वेश्चन के। देखो अगर मैं लिफ्ट के अंदर जाकर बैठता हूँ, ध्यान से सुनना, अगर मैं लिफ्ट के अंदर जाके बैठता हूँ, मैं लिफ्ट के अंदर जाकर बैठा तो अब मैं एक्सेलरेटेड फ्रेम में आ गया। किसमें आ गया? एक्सेलरेटेड फ्रेम में आ गया। <clears throat> एक्सेलरेटेड फ्रेम में आ गया, ध्यान से सुनना। अच्छा, तो मुझे पता है कि जब मैं ग्राउंड फ्रेम से मूविंग फ्रेम में आता हूं तो मूविंग फ्रेम की वेलोसिटी हर जगह से क्या हो जाती है, उल्टी करके ऐड हो जाती है, ठीक है ना। तो आप जानते हो कि इस मूविंग फ्रेम की वेलोसिटी क्या है, v, उल्टा करके ऐड कर दो, तो इसमें मैंने उल्टा करके v ऐड कर दिया। और इस मूविंग फ्रेम का एक्सेलरेशन है ऊपर की तरफ 1.2, तो नीचे, नीचे की तरफ मैंने एक्सेलरेशन ऐड कर दिया 1.2 का। <clears throat> ऐसा करने से क्या हुआ, ऐसा करने से क्या हुआ, मूविंग फ्रेम रेस्ट पर आ गया, है ना। मूविंग फ्रेम किस पर आ गया, रेस्ट पर आ गया। तो अब कैलकुलेशन करना बहुत आसान है, अब कैलकुलेशन करना बहुत आसान है। जो आदमी लिफ्ट के अंदर खड़ा होगा उसको बोल्ट सीधे नीचे आते हुए दिखेगा ना, सीधे गिरते हुए दिखेगा, और जो जमीन पे खड़ा होगा उसको बोल्ट थोड़ा सा ऊपर जाकर नीचे आते हुए दिखेगा। आई बात समझ में? हाँ सर समझ में आ गई है। तो अब आप देखो कैलकुलेशन देखो, <clears throat> जो पर्पल कलर से मैंने बताया है वो सब ग्राउंड फ्रेम से है। ये जो मैंने बताया है आपको ये किससे है भाई, ये ग्राउंड फ्रेम से है। किससे है? ये ग्राउंड फ्रेम से है। और जो मैंने आपको येलो से बताया है, जो चीजें मैंने आपको येलो से बताई हैं, ये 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 किससे है, ये मूविंग फ्रेम से। ठीक है, चलो <clears throat> अब ध्यान से देखो, यहां पर ये आ गई है लेफ्ट किस पे, रेस्ट पर आ गई है। किस पर आ गई है लेफ्ट, रेस्ट पर आ गई है। अच्छा क्या हुआ, क्योंकि आप देखो ना लेफ्ट से भी तो माइनस करोगे इस वेलोसिटी को, ये देखो लेफ्ट से भी तो we minus करोगे तो लेफ्ट किस पर आ गई है, रेस्ट पर आ गई है। चलिए वेरी गुड, आगे समझिएगा। अब लेफ्ट रेस्ट पर है, लेफ्ट रेस्ट पर है, बोल्ट के पास इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो गई है, जीरो हो गई है। बोल्ट की इनिशियल वेलोसिटी कितनी हो गई है, अब जीरो हो गई है, देखो ना जीरो हो गई है, ठीक है ना। कितना डिस्टेंस को ट्रैवल करना है, 2.7 मीटर का डिस्टेंस ट्रैवल करना है, तो हम लगाएंगे S is equals to U T plus half A T square. नीचे की तरफ डिस्प्लेसमेंट कर रहा है वो, तो S कितना हो जाएगा, minus two point seven, initial velocity zero हो चुकी है और एक्सेलरेशन खुद नीचे की तरफ है माइनस वन पॉइंट टू और नाइन पॉइंट एट। देखो ना वन पॉइंट टू और nine point eight, one point two और नाइन पॉइंट एट, यानी कि कितना हो गया, इलेवन हो गया। नौ और एक दस और एक ग्यारह, ठीक है। इलेवन इंटू टी का स्क्वायर, टाइम हमें निकालना है तो माइनस से माइनस कट गया, कितना हो जाएगा ये 5.4 डिवाइड बाय 11, रूट लगा दिया तो टी की वैल्यू आ गई। इसको आप सॉल्व कर लेना भाई तो आपको पता चल जाएगी इनमें से आंसर क्या है। रूट 5.4 अपॉन 11। बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है भाई। ये क्वेश्चन हमने क्या कर लिया है, सॉल्व कर लिया है। आंसर इसका लगभग 0.70 सेकेंड आएगा। <clears throat> चलिए आगे बढ़ते हैं। Next question, two trains one, uh, 160 meter long and other is 80 meter long are traveling in opposite direction with velocity <coughs> एक सेकंड, I am sorry, खांसी आ गई थी बहुत जोर से। Two trains 160 meter long and 180 meter long are traveling in opposite direction with velocity of 10 meter per second and 25 meter per second. The time of crossing is. अच्छा, एक ट्रेन है ये, एक ट्रेन है ये, एक ट्रेन है ये, ठीक है ना। एक चल रही है किस वेलोसिटी से, 10 मीटर पर सेकेंड से इस डायरेक्शन में, अपोजिट डायरेक्शन में, और एक चल रही है 25 मीटर पर सेकेंड से इस डायरेक्शन में। एक की स्पीड है 10 मीटर पर सेकेंड और एक है 25 मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना। एक है 60 मीटर लॉन्ग, एक है 80 मीटर लॉन्ग, एक है 60 मीटर लॉन्ग और एक है 80 मीटर लॉन्ग, एक है 80 मीटर्स लॉन्ग, ठीक। अब वो बोल रहा है टाइम ऑफ क्रॉसिंग बताओ कितना होगा। तो मान लीजिए यार <clears throat> इस ट्रेन को इसको क्रॉस करना है, इस ट्रेन को इसको क्रॉस करना है, ध्यान सुनना, इस इस ट्रेन को इसको क्रॉस करना है, तो इसका पॉइंट पूरा क्रॉस कर जाना चाहिए इस ट्रेन के लास्ट पॉइंट को, इसका स्टार्टिंग पॉइंट इस ट्रेन इस ट्रेन के लास्ट पॉइंट को पूरा क्रॉस कर जाना चाहिए, और इस ट्रेन का जो लास्ट पॉइंट है वो इस ट्रेन के लास्ट पॉइंट के आगे निकल जाना चाहिए। मतलब ये ट्रेन पूरी की पूरी आगे आ जाना चाहिए। समझ रहे हो कि नहीं समझ रहे हो? हाँ कि ना? तो इस ट्रेन को ये डिस्टेंस तो ट्रेवल करनी ही करनी है, साथ ही साथ इस पूरी लेंथ को भी आगे लेकर जाना है। इस लेंथ को तो पार करना ही करना है, साथ में इस लेंथ को भी पूरा पार कराना है, तभी तो ट्रेन कहलाएगी कि इसको क्रॉस कर चुकी है। तो मतलब ट्रेन को टोटल कितनी डिस्टेंस ट्रैवल करनी है, अगर मैं इसकी बात करूं तो 80 तो <clears throat> 60 तो निकालनी ही निकालनी है, 60 तो क्रॉस करनी ही करनी है, साथ ही साथ 80 को क्रॉस करा के 60 के आगे ले जाना है। तो टोटल लेंथ कितनी क्रॉस करनी है भाई, 80 प्लस 60, 80 प्लस 60। तो हम बोलेंगे टोटल डिस्टेंस जो निकालनी है, जो क्रॉस करनी है भाई, वो कितनी हो जाएगी, 80 प्लस 60, 80 प्लस 60 यानी कि 140 मीटर। ओके, अच्छा, और वेलोसिटी कितनी है भाई, 25 मीटर पर सेकंड, ठीक है। अब यहां पर बात आ जाएगी कंसेप्ट की, यानी कि रिलेटिव वेलोसिटी की कंसेप्ट की। एक <clears throat> एक ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है, दूसरी ट्रेन इस डायरेक्शन में जा रही है, मतलब इनकी रिलेटिव वेलोसिटी क्या निकलेगी, एड ऑन हो जाएगी। रिलेटिव वेलोसिटी क्या निकलेगी, ऐड हो जाएगी। समझ रहे हो कि नहीं? हाँ सर समझ रहे हैं, बिल्कुल समझ रहे हैं। तो यहाँ पर टोटल टाइम, टोटल अगर आपको निकालना है कि टाइम कितना लगेगा, तो total time is equals to total distance that is 140 meter upon relative velocity upon v relative। तो 140 मीटर एक है 10 मीटर पर सेकेंड, किसके रिलेटिव देखना है भाई, चलो हम वेलोसिटी ऑफ, ये हम बोल देते हैं बी ट्रेन है, ये ए ट्रेन है, ठीक। तो velocity of B with respect to A अगर आपको देखना है तो क्या हो जाएगी, वेलोसिटी ऑफ बी क्या है, इधर है माइनस पच्चीस मीटर पर सेकेंड, ठीक है ना, और ये क्या है माइनस दस मीटर पर सेकेंड, कितनी हो जाएगी minus thirty five metre per second, ठीक है ना। हमको सिर्फ मतलब है किससे, मैग्नीट्यूड से मतलब है, क्योंकि हमको टाइम निकालना है, तो हमने डिवाइड कर दिया किससे, 35 से।
<clears throat> ठीक है, ये हो जाएगा सात पना पैंतीस, सात दूनी चौदह, पाँच चौको बीस, कितना आ गया चार second. Four second is your answer. बहुत बढ़िया। Next question, two trains are moving with equal speed in opposite direction along two parallel railway tracks. देखो आपकी अच्छी प्रैक्टिस हो रही है, आपकी रिलेटिव मोशन की बढ़िया प्रैक्टिस चल रही है। Two trains are moving with equal speeds, एक ट्रेन जा रही है इस डायरेक्शन में, ठीक है ना, equal speed in opposite direction. चलो एक ट्रेन इस डायरेक्शन में है, एक ट्रेन इस डायरेक्शन में, बट स्पीड क्या है दोनों की सेम है। ये वी वेलोसिटी से या वी स्पीड से जा रही है तो ये भी वी स्पीड से जा रही है। अच्छा, if the wind is blowing with speed u along the track so that the relative velocities of the train with respect to the wind are in the ratio one is to two, okay, then the speed of each train must be. मान लीजिए इसकी वेलोसिटी है v1, इसकी वेलोसिटी है ये v2। ध्यान से सुनिएगा मैं क्या करने वाला हूँ। मैं बोल रहा हूँ कि जो विंड है, विंड की भी वेलोसिटी होगी, उसकी भी डायरेक्शन होगी। तो मैंने कहा ये लो, ये विंड की वेलोसिटी की डायरेक्शन है कितनी, u। ये विंड की वेलोसिटी की डायरेक्शन है u। उसने क्या बोला है, along the track, if the wind is blowing with speed u, if wind is blowing with speed u along the track so that the relative velocities of the trains, इसकी रिलेटिव वेलोसिटी इसके रिस्पेक्ट में, इसकी वेलोसिटी इसके रिस्पेक्ट में, इनका जो रेशो है वन इज टू टू है। आइए देखते हैं, आइए देखते हैं। तो हम बोल रहे हैं velocity of, velocity of train one, train one with respect to wind, with respect to wind, with respect to wind, velocity of train one with respect to wind, ये कितनी हो जाएगी, मान लीजिए ट्रेन वन है, ये ट्रेन टू है, वेलोसिटी ऑफ ये, वेलोसिटी ऑफ ये विद रिस्पेक्ट टू ये, डायरेक्शन देखो सेम है, v minus u, v minus u, ठीक है, पक्का, ओके सर, ओके सर। हम बोल रहे हैं velocity of, of train two, of train two with respect to wind, with respect to wind. अब देखिए कितनी हो जाएगी, इस डायरेक्शन में है v2, <clears throat> इसके रिस्पेक्ट में देख रहे हैं तो v2 minus v2 minus minus of u, v2 minus minus of u, कितना हो जाएगा ये v2 प्लस u हो जाएगा, या ऐसा बोलो v प्लस u हो जाएगा। v2 की वैल्यू u के बराबर है तो v प्लस u हो जाएगा, ठीक है, ओके सर। अरे नहीं समझे क्या, सिंपल सिंपल लिख लो, v2 से कंफ्यूज मत हो। इसकी वैल्यू कितनी है, v minus minus of u, तो कितना हो जाएगा v प्लस u। जब भी ट्रेन अपोजिट डायरेक्शन में जाएगी, जब भी कोई भी, चाहे कार हो, बाइक हो, ट्रेन हो, साइकिल हो, अगर अपोजिट अगर अपोजिट डायरेक्शन में जाती है, अपोजिट डायरेक्शन में जाती है तो उनकी वेलोसिटीज एड ऑन हो जाएगी। खुद सोचो ना, जो बाहर पेड़ पौधे होते हैं, आप जब ट्रेन में बैठे रहते हो, <clears throat> ट्रेन चलती रहती है, ट्रेन के आप बाहर देखते हो तो जितनी ट्रेन की स्पीड होती जाती है उतनी ही ज्यादा तेजी से पेड़ पौधे पीछे की तरफ जाते हैं। क्यों? क्योंकि आप इधर जा रहे हो, पेड़ पौधे इधर जा रहे हैं। तो क्या होती है, जितनी ट्रेन की स्पीड बढ़ाते हो उतनी ही वो उल्टी होकर पेड़ पौधों में ऐड हो जाती है, इसलिए वो तेजी से जाते हुए आपको दिखते हैं। तो जब भी दो ऑब्जेक्ट अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे, अपोजिट डायरेक्शन में जाएंगे तो उनकी वेलोसिटी एड ऑन होगी, और जब भी वो सेम डायरेक्शन में जाएंगे तो उनकी वेलोसिटी माइनस हो जाएगी। ठीक है सर, ओके। <clears throat> अब वो बोल रहा है इनका रेशो ले लो, इनका रेशो ले लो वन इज टू टू का, तो ये बोलेंगे हम V one by V two is equals to one is to two, या आप ऐसे बोल दो, आप ऐसे बोल दो वन इज टू टू आपको जो रेशो दिया गया है वो v minus u upon v plus u का दिया है। तो चलो निकालते हैं, v plus u is equals to two times of v minus two times of u, ये इधर आएगा तो three times of u is equals to two v minus v, यानी कि v is equals to three u आ गया। Then the speed of each train must be equal to three u. Clear? कुछ भी नहीं था, जैसा ऐसा डेटा उसने गिवन हमको दिया था हमने वैसे वैसे सॉल्व कर दिया है। क्लियर? हाँ सर, बढ़िया। Next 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 question. <clears throat> Two balls are dropped from same height at 1 second interval of time. The separation between the two balls after 4 second of the of the drop of the first ball. अब देखो उसका समझना, ये फंसाते हैं ऐसे क्वेश्चन में, ये ऐसे क्वेश्चन में फंसाते हैं। मान लीजिए पहली ड्रॉप है और ये दूसरी ड्रॉप है। टू बॉल्स, बॉल्स लिखा है, चलो ball, two balls are drop from same height at 1 second interval of time, ठीक है ना। तो इसको फेंका गया जब t is equal to 1 second हो गया इसको, तो यहाँ पर t कितना था, 0 सेकेंड था, एक सेकेंड का टाइम इंटरवल है, ठीक है। The separation between the two balls after 4 second of the drop of first ball, यानी कि ये एक सेकेंड हो गया, 2 3 4, ठीक। यहाँ पर आ गई आपकी पहली बॉल, जो पहली वाली बॉल थी इसको टाइम कितना हो गया है, 4 सेकेंड हो गया है। और पहली और दूसरी बॉल के बीच में कितने का टाइम गैप है, इंटरवल कितना है, 1 सेकंड का है। तो अगर इसको 4 सेकंड हो गया है तो उसकी पीछे वाली बॉल को कितना टाइम हो गया होगा, इसके पीछे वाली बॉल को हो गया होगा 3 सेकंड। मतलब आपकी बॉल 3 सेकंड में यहाँ आ गई सेकंड वाली, और जो फर्स्ट वाली बॉल थी वो 3 सेकंड में, 4 सेकंड में यहाँ तक आ गई। समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझे। वो पूछ रहा है the separation between them, separation कितना होगा, ये सेपरेशन कितना होगा, वो ये पूछ रहा है सेपरेशन कितना होगा। तो मैंने कहा ये तो मुझे नहीं पता ये सेपरेशन कितना होगा। हाँ मुझे ये पता है कि अगर मैं ये निकाल लूँ एच और उसमें से माइनस कर दूँ ये वाला एच, एच डैश, तो मुझसे पता चल, मुझे ये पता चलता है कि h minus h dash, h minus h dash जो है वो क्या है, मेरा रिक्वायर्ड आंसर है। एच माइनस एच डैश अगर मैं कर देता हूँ तो ये मेरा रिक्वायर्ड आंसर है, ठीक है। ओके सर, तो करो सॉल्व, क्या दिक्कत है। <clears throat> डिस्प्लेसमेंट की इक्वेशन है 4 सेकंड में, हम देख रहे हैं 4 सेकंड में कितना डिस्प्लेसमेंट कर लिया हमारी बॉल ने। इनिशियल वेलोसिटी तो 0 थी, यहाँ पर इनिशियल वेलोसिटी क्या दे दी गई है भाई, 0 दे दी गई है। प्लस, प्लस नहीं हाफ कर लेता हूँ, माइनस कर देता हूँ क्योंकि नीचे की तरफ है, माइनस टेन टी का स्क्वायर, 4 का स्क्वायर, 4 सेकंड में देख रहे हैं, ठीक। 3 सेकंड में देखिए कितना हो जाएगा, तो वापस 0 माइनस हाफ टेन टी कितना है, 3 का स्क्वायर, चार चौको सोलह, ये हो जाएगा दो पंचे दस, चार चौको सोलह, ये हो जाएगा 5, ठीक है, ये हो जाएगा 3, ये कट जाएगा 5 हो जाएगा, हम्म, तीन तिरका नौ, नौ पन्ना पैंतालीस, सोलह पंचे अस्सी, ठीक है, तो अस्सी माइनस पैंतालीस हम कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। अच्छा, एस फोर किसके बराबर है, एस फोर बराबर है एच के और एस थ्री बराबर है एच डैश के। तो लो भाई एच माइनस एच डैश आप कर रहे हो, कितना आ रहा है एट्टी माइनस फोर्टी फाइव, यानी कि आंसर कितना आ गया चालीस और तीस सत्तर पैंतीस, पैंतीस मीटर। Clear answer done. भाई हमसे वो यहाँ का सेपरेशन पूछ रहा था, तो हमने टोटल टाइम में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया पहली बॉल ने और दूसरी बॉल ने टोटल टाइम में कितना डिस्टेंस ट्रेवल किया वो निकाल लिया और दोनों को माइनस कर दिया, आंसर आ गया। कॉमन सेंस, ठीक है। चलिए next question. The numerical ratio of distance to displacement is always equal to 1, always less than 1, always greater than 1, equal to or more than 1, equal to or more than 1. Distance जो होता है भाई, डिस्टेंस जो होता है वो क्या होता है? It is always greater than or equal to greater, greater than or equal to displacement, greater than or equal to displacement. मतलब अगर आप डिस्टेंस अपॉन डिस्प्लेसमेंट करोगे तो वैल्यू क्या आने वाली है, वन से बड़ी है उसके वन। यहाँ देखो ना, अरे यार ये रेशियो देखो, ये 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 देखो, ये डिस्टेंस और ये displacement greater than equal to one होगी, या तो बराबर हो जाएगा। अगर बराबर हो जाता है डिस्टेंस और डिस्प्लेसमेंट जो कि हो सकता है तो वैल्यू वन के बराबर आ जाएगी, नहीं तो डिस्टेंस हमेशा क्या हो सकता है, डिस्प्लेसमेंट से बड़ा हो सकता है, बराबर या बड़ा, बराबर या बड़ा, नीचे कभी नहीं जाएगा डिस्टेंस, ठीक है, वेरी गुड। आगे बढ़ते हैं। A wheel of radius 3 meter, a wheel of radius 3 meter, a wheel of radius 3 meter. Question आ गया है भाई, याद आया कैसे करना है? सर आपको कैसे पता? अरे भाई हमने इसमें सॉल्व किया है, क्या बोलते हैं उसको, को क्या बोलते हैं, क्रैश कोर्स में, तभी तो। A wheel of radius 3 meter falls uh, rolls forward half a revolution on a horizontal ground. The magnitude of the displacement of the point of the wheel initially in contact with the ground is. Okay, यहाँ पर आप पहले व्हील बनाओ, ये मैंने व्हील बनाया और फिर ये व्हील एक और बार आगे बना दिया, एक और बार आने आगे बना दिया। अब यहाँ पर बोल रहा है कि सुनो, एक पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है, ये पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट है ए, ये व्हील आधा रेवोल्यूशन करके यहां पहुंच जाता है, ये व्हील आधा रेवोल्यूशन करके यहां पहुंच जाता है, मतलब ये पॉइंट कहां पहुंच जाएगा, यहां पहुंच जाएगा, ऐसे घूम रहा है ये, ठीक, आधा रेवोल्यूशन करके यहां पहुंच जाता है, ठीक। चलिए ओके, समझ में आई। तो वो बोल रहा है कि डिस्प्लेसमेंट निकाल कर बताओ, क्या निकाल कर बताओ, डिस्प्लेसमेंट निकाल कर बताओ, ये डिस्प्लेसमेंट निकाल कर बताओ। मैंने कहा निकाल देंगे यार, निकाल देंगे, क्या दिक्कत है। मुझे अगर ये डिस्टेंस पता चल जाए, ये डिस्टेंस पता चल जाए, ये डिस्टेंस, मेरा काम बन जाएगा, मेरा काम बन जाएगा, ठीक है। मैंने कहा ठीक है यार, ये डिस्टेंस तो मैं ही आपको बता देता हूँ। यहाँ पर रेडियस दिया हुआ है तीन मीटर का, रेडियस दिया हुआ है तीन मीटर का, तीन मीटर, तो ये कितना हो गया, तीन मीटर और तीन मीटर, यानी कि ये छः मीटर हो गया। कितना हो गया, छः मीटर हो गया, ठीक है। और अगर मुझे ये डिस्प्लेसमेंट चाहिए तो मुझे हॉरिजॉन्टल डिस्टेंस भी चाहिए, ये यहाँ से लेके यहाँ तक का, ये कितना होगा फिर, ये निकाल कर बताओ। तो मैंने बोला कि सुनो ना, ये जो तुम आधा रेवोल्यूशन करके यहाँ तक पहुंचे हो, ये जो तुम आधा रेवोल्यूशन करके यहाँ तक पहुंचे हो, तुमने हॉरिजॉन्टल कितना डिस्प्लेसमेंट किया होगा ये पता है कितना है? अगर तुम पूरा एक चक्कर लगाते तो एक चक्कर आगे अगर तुम निकलोगे तो कितना डिस्टेंस होगा? अगर मैं इस, इस सर्कल को खोल दूं, इस पॉइंट को यहाँ से खोल दूं तो ये क्या बन जाएगा? एक लाइन बन जाएगी। अरे देखो ना, इस सर्कल को अगर खोल दूं और खोल के ऐसे बिछा दूं तो एक लाइन बन जाएगी कि नहीं? ये लाइन कितनी लंबी होगी? अरे ये सर्कल मैंने काटा, यहाँ से काटा और इसको खोल दिया तो एक रस्सी नहीं बन जाएगी, एक सीधी एक सीधी लाइन बन गई, है ना। इसको मैं अगर घुमा दूंगा तो वापस सर्कल बन जाएगा, और काट के खोल दिया तो ये एक लाइन बन गई। ये लाइन कितनी लंबी होगी? ये लाइन कितनी लंबी होगी? ये लाइन होगी टू पाई आर के बराबर, सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल के बराबर, है ना। ये टू पाई आर मतलब पूरे सर्कल की हमने बात कर ली है, पूरे सर्कल की है, पूरा सर्कल है भाई, समझ रहे हो ना। अरे सर्कल को यहां से काटा और ऐसे पकड़ के खोल दिया तो ये क्या बन गया, एक लाइन बन गई। मैंने जब इसको नापा तो ये सरकमफ्रेंस ऑफ द सर्कल के बराबर आया। लेकिन यहां पर बोला है कि सुनो, ये जो सर्कल है ये आधा डिस्टेंस ही मूव कर रहा है, आधा डिस्टेंस ही मूव कर रहा है। तो अगर आधा डिस्टेंस मूव करेगा तो इस पूरी लेंथ का कितना डिस्टेंस मूव कर पाएगा? सिर्फ और सिर्फ आधा, सिर्फ और सिर्फ आधा। आई मेरी बात समझ में? पाई आर आधा, समझ रहे हो? अगर ये पूरा चक्कर घूमता तो ये पॉइंट घूम कर पूरा इधर आ जाता, आ जाता कि नहीं? ये पॉइंट पूरा घूमकर इधर आ जाता, वापस नीचे आ जाता, समझ रहे हो? तो आप कितना हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट करते हैं? टू पाई आर के बराबर। कितना टू पाई आर के बराबर, कितना हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट डिस्प्लेसमेंट करते हैं? टू पाई आर के बराबर, ठीक है ना। लेकिन अभी आपने सिर्फ और सिर्फ आधा रेवोल्यूशन आगे चले हो आप, तो आपने कितना डिस्प्लेसमेंट किया होगा? Two pi r by two. ये कितना डिस्प्लेसमेंट होगा भाई? पाई आर. समझे कि नहीं समझे? हाँ सर समझ गया। तो आपके पास ये पाई आर आ गया और आपके पास ये तीन और तीन छह आ गया है। क्या आप ये डिस्प्लेसमेंट निकाल सकते हो? बिल्कुल निकाल सकते हैं सर। ये होगा कितना? पाई आर का होल स्क्वायर, पाई आर का होल स्क्वायर प्लस तीन और तीन छह, छह का होल स्क्वायर, ठीक है। ओके सर, चलो इसको सॉल्व करते हैं। तो पाई इंटू आर की वैल्यू कितनी है? तीन, तो तीन का स्क्वायर, तीन का स्क्वायर पाई आर का होल स्क्वायर प्लस छह का होल स्क्वायर अंडर रूट। ध्यान से सुनना क्या करने वाले हैं। चलो, पाई का स्क्वायर थ्री का स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर इंटू थ्री का स्क्वायर, सही लिखा है मैंने? हाँ सर सही लिखा है, सही लिखा है, बिल्कुल सही लिखा है। ध्यान से सुनना, तीन का स्क्वायर तीन का स्क्वायर कॉमन निकाल लिया, बाहर निकल गया, तो ये कितना आ गया? थ्री बाहर निकल गया, अंदर क्या बचा? पाई स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, पाई स्क्वायर प्लस टू का स्क्वायर, ठीक। यानी कि three into pi square plus four, three into pi square plus four, तो ये क्या आ गया आपका, ये क्या आ गया आपका displacement, three times of pi square plus four.
ये लो आंसर क्लियर, पक्का। ये बात याद रखना कि जब एक चक्कर पूरा करता है, अगर मैं इसको इस सर्कल को एक चक्कर ले घुमा के आगे ले जाऊंगा तो वो कितना हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल करेगा, अपनी सरकमफ्रेंस के बराबर। और अगर आधा रेवोल्यूशन घुमाकर आगे ले जाऊंगा तो सरकमफ्रेंस के आधे के बराबर डिस्प्लेसमेंट ट्रैवल करेगा। ठीक है, वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्या बोल रहा है, क्या बोल रहे हैं भैया? The displacement of a body along x axis depends upon the time as root x is equals to 3t plus 5, then the velocity of body increases with time, independent of time, decreases with time, none of the above. यहाँ कुछ रिलेशन सेट करना पड़ेगा ढंग का, आइए देखते हैं। दोनों साइड स्क्वायरिंग अगर मैं कर दूं, root x is equals to three t plus five, दोनों जगह स्क्वायरिंग कर दी तो ये हो जाएगा x और ये हो जाएगा थ्री टी प्लस फाइव का whole square. X is equals to तीन तिरका नौ, nine t square plus three to ज़ा सिक्स टी प्लस फाइव का स्क्वायर पच्चीस, a square plus b square plus two a b, ठीक है ना, टू ए बी। तो यहाँ पर एक गलती हो गई है शायद हमसे, a square plus b square plus दो तिया छः पंचे तीस टी, ये सही है। यहाँ से आप देख सकते हो कि x क्या कर रहा है, t के साथ इंक्रीज कर रहा है, it is increasing with time. Next, A bullet fired into a fixed target loses half of its velocity after penetrating 4 centimeter. How much further it will penetrate before coming to rest, assuming that faces constant resistance to motion. Okay, मान लीजिए यहाँ पर एक कार्डबोर्ड है, मानना तो पड़ेगा यार, नहीं मानोगे तो कैसे चलेगा। मान लीजिए कुछ भी है, यहाँ पर एक ब्लॉक है मान लीजिए, ठीक है ना, एक बुलेट है, बुलेट आई, बुलेट हमने शूट करी, बुलेट चार सेंटीमीटर अंदर धंस गई, कितने अंदर चली गई भाई, यहाँ से चार सेंटीमीटर अंदर चली गई है, धंस गई है, ठीक है ना। और चार सेंटीमीटर जब वो धंसी तो क्या बोला है, loses half of its velocity after penetrating four centimetre. चार सेंटीमीटर पेनिट्रेट करने के बाद वो अपनी इनिशियल वेलोसिटी की आधी हो गई है, मतलब पेनिट्रेट करने से पहले उसके पास जो वेलोसिटी होगी उससे आधी हो गई है। तो मान लीजिए यहाँ पर पेनिट्रेट करने से पहले उसके पास वेलोसिटी u थी और पेनिट्रेट करने के चार सेंटीमीटर बाद उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई है, u by two हो गई है। How much further it will penetrate before coming to rest. ठीक है, मान लिया हमने कि थोड़ा और पेनिट्रेट कर पाइए, थोड़ा और पेनिट्रेट कर पाइए एक्स डिस्टेंस, कितना एक्स डिस्टेंस और पेनिट्रेट कर पाई और उसकी फाइनल वेलोसिटी कितनी हो गई है, जीरो हो गई है। तो क्या पूछा है आपसे, how much further it will penetrate, x की वैल्यू आपसे पूछी हुई है। ठीक है, निकालते हैं, कोशिश करते हैं। दो पार्ट हैं क्वेश्चन के, दो पार्ट हैं, पहला पार्ट है ये, दूसरा पार्ट है ये।
ठीक है, पहले पार्ट को पकड़ते हैं जब आपकी बुलेट एंटर कर रही है और चार सेंटीमीटर तक पेनिट्रेट कर रही है। ठीक है, तो इक्वेशन लगाएंगे, equation of motion v square is equals to u square plus two a s. अब आप देखो फाइनल वेलोसिटी घुसते टाइम वाली वेलोसिटी की आधी हो गई है, तो हम बोलेंगे इसको you by two का होल स्क्वायर, है ना, इसको माइनस बोलेंगे u square is equals to twice of acceleration, twice of acceleration हमें निकालना है इनटू कितना डिस्प्लेसमेंट हुआ चार सेंटीमीटर का, जीरो पॉइंट जीरो फोर मीटर। कोई दिक्कत नहीं सर, कोई दिक्कत नहीं। ये कितना हो जाएगा u square by four minus u square is equals to zero point zero eight into a, ठीक है ना, zero point zero eight into a. ये कितना हो जाएगा वन माइनस फोर, है ना, वन माइनस फोर यानी कि minus three u square by four by four is equals to zero point zero eight into a. ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। माइनस में आ रहा है, ऑब्वियस सी बात है रिटार्डेशन है, क्योंकि गोली जब अंदर घुसेगी तो उसको कांस्टेंट रेजिस्टेंस फील कर रहा, करना होगा। अरे भाई इसको रेजिस्टेंस मिलेगा ना, उसको आसपास की जो लकड़ी है, जो वुड है, वुडन ब्लॉक था, वो रोकेगा अंदर धंसने से, रेजिस्टेंस मिलेगा उसको, इसलिए यहाँ पर रिटार्डेशन आ रहा है, वेलोसिटी कम होती जा रही है। ठीक है, तो three into u square divide by four into zero point zero eight is equals to a. ये ए की वैल्यू आ गई, पॉइंट हटाया, दो जीरो लगा दिया, पॉइंट हटाया, हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर दिया, कितना हो गया ये three hundred u square by four into eight minus का ए के बराबर। सही लिखा है कि नहीं लिखा भाई? चार, जीरो पॉइंट जीरो फोर, चार सेंटीमीटर था, चार centimetre four into ten power minus two, ठीक है, इसको हमने टू से मल्टीप्लाई कर दिया, जीरो पॉइंट जीरो एट हो गया, एक्सेलरेशन की वैल्यू ये आ गई है। चलिए आगे बढ़ते हैं, सेकंड पार्ट ऑफ क्वेश्चन पे चलते हैं। अब यहाँ देखिए फाइनल वेलोसिटी जीरो हो रही है, फाइनल वेलोसिटी जीरो हो रही है, तो फिर वही क्वेश्चन लगाएंगे, v square minus u square is equal to two a s. ठीक, आइए देखिए फाइनल वेलोसिटी जीरो, और जब यहाँ से आप देख रहे हो, ये आपका सेकंड पार्ट ऑफ क्वेश्चन है, यहाँ वेलोसिटी कितनी हो गई है, you by two हो गई है, you by two हो गई है, हाँ क्या ना, फाइनल वेलोसिटी जीरो और you by two हो गई है, ठीक है, is equal to two times of acceleration की वैल्यू कितनी है, minus three hundred minus three hundred u square by four times of eight, ठीक है ना। और हमको कितना डिस्टेंस चलना है भाई, कितना डिस्टेंस चलना है, एक्स, कितना चलना है, एक्स। तो ये माइनस से ये माइनस कट गया, कितना आया यू स्क्वायर, कितना आया u square by four is equals to two times of three hundred u का square divide by four times of eight into x. तो ये फोर से ये फोर कट गया, यू स्क्वायर से यू स्क्वायर कट गया, कितना बचा, कितना बचा, कितना बचा, कितना बचा, एट, एट इधर चला जाएगा, नीचे कितना आ जाएगा six hundred is equals to x. तो दो चौको आठ, दो तिया छः, दो दूनी चार, <coughs> डेढ़ सौ, दो एकम दो, दो दो सत्ते चौदह बचा एक, दो पंचे दस, one by seventy five, one by seventy five ये कितना हो जाएगा, one by seventy five, one by seventy five, zero point यहाँ मत करो सर, वहाँ सॉल्व कर दो, हमको भी थोड़ा समझ में आ जाएगा। तो यहाँ पर वैल्यू आ गई है कितनी, वन बाय सेवेंटी फाइव। इसका मतलब क्या है, वन को डिवाइड करो आप किससे, सेवेंटी फाइव से, जीरो जीरो, ठीक है ना, zero zero one seventy five zero twenty five, ठीक है ना, ये हो गया पच्चीस पच्चीस थ्री टाइम्स, ठीक है ना, two twenty five, seventy five into three times ये होना, तीन पाँच पंद्रह, तीन पाँच पंद्रह की पाँच हासिल सात तिया इक्कीस और एक बाईस, ठीक है, टू ट्वेंटी फाइव, यहाँ कितना बचा ट्वेंटी फाइव, तो ये हो जाएगा zero point zero one three, zero से हंड्रेड से मल्टीप्लाई करेंगे तो वन पॉइंट थ्री थ्री सेंटीमीटर, ठीक है, one point three three centimetre is your answer. हमने क्या किया, आप क्वेश्चन को दो पार्ट में तोड़ लिया। पहला पार्ट जिसमें आपकी आपकी बुलेट की वेलोसिटी आधी हो रही थी चार सेंटीमीटर चलने के बाद, तो उससे हमने एक्सेलरेशन निकाल लिया, वो नेगेटिव में आ गया, मतलब कांस्टेंट रिटार्डेशन फील कर रही है आपकी गोली। उसके बाद उसकी वेलोसिटी धीरे धीरे करके क्या हो गई, जीरो हो गई। लेकिन हमको ये पता करना था कितने डिस्टेंस चलकर वो जीरो होगी, तो हमने वापस सेकंड पार्ट ऑफ क्वेश्चन में v square minus u square equals to two s लगाया। ए की वैल्यू हमको मिल गई थी, वी जीरो था, यू की वैल्यू पिछले वाले पार्ट की जो फाइनल वेलोसिटी थी वो हो गई थी, उससे हमने क्या निकाल लिया, एस निकाल लिया। वेरी गुड, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। आज जगलर मेंटेन, अच्छा क्वेश्चन है, ये भी अच्छा क्वेश्चन है भाई, और इसके पहले जो क्वेश्चन हमने किया वो भी अच्छा क्वेश्चन है। लास्ट वाले जो पार्ट था, यानी कि practice question जो पार्ट वन था, उसमें आपको इतने अच्छे क्वेश्चंस देखने को नहीं मिले होंगे। इस पार्ट में आपको कुछ अच्छे क्वेश्चंस देखने को मिल रहे हैं। A juggler maintains four balls in motion, making each them to rise of 40 meter from his hand. What time interval should be maintained for the proper distance between them? चलिए, यहां पर क्या हो रहा है, एक जगलर है, ठीक, जगलर है, वो क्या कर रहा है, बॉल को फेंक रहा है, चार बॉल है उसके पास, चार बॉल है, है ना, एक बॉल को फेंक रहा है और दूसरे हाथ में ले रहा है, फिर यहाँ से घुमा रहा है, इधर ले जा रहा है, ऐसे करके वो चार बॉल मेंटेन कर रहा है। जब दो बॉल हाथ में है तो हो सकता है दो बॉल कहाँ हो भाई, हवा में हो, दो बॉल कहाँ हो, हवा में हो। इस तरीके से वो क्या कर रहा है, जगल कर रहा है बॉल को, ठीक। अब उसने क्या बोला है, what time interval should be maintained for the proper distance between them. एक प्रॉपर डिस्टेंस मेंटेन करने के लिए क्या टाइम इंटरवल आप मेंटेन करोगे? क्या ये मोशन अंडर ग्रेविटी का क्वेश्चन है? हाँ सर। जैसे ही आप बॉल को फेंक रहे हो, बॉल के साइड तक जा रही है, 40 मीटर तक जा रही है। बॉल कहाँ तक जा रही है? 40 मीटर तक जा रही है। कहाँ तक जा रही है भाई बॉल? 40 मीटर तक जा रही है, ठीक। तो इसका मतलब ये है कि इसने किस इनिशियल वेलोसिटी से फेंका होगा, आप ये पता कर सकते हो क्या? बिल्कुल पता कर सकते हैं सर, मोशन अंडर ग्रेविटी हमने पढ़ा है, u square upon two g.
यानी कि ये कितना हो जाएगा 800 का root is equals to U की वैल्यू, यू कितना आ जाएगा 20 रूट टू मीटर पर सेकेंड। यू की वैल्यू कितनी आ गई 20 रूट टू मीटर पर सेकेंड। अच्छा ठीक है, 20 रूट टू मीटर पर सेकेंड आ गई किसकी वैल्यू, इनिशियल वैल्यू वेलोसिटी की, जिससे आप बॉल को फेंक रहे हो, जगलर फेंक रहा है जिस जिस वेलोसिटी से बॉल को, ठीक है। मैंने बोला अच्छा इस वेलोसिटी से मैं ये पता कर सकता हूं कि कितने टाइम तक ये बॉल हवा में है, एक बॉल एक बॉल कितने टाइम तक के लिए हवा में है, है ना। Finding out, finding finding out for how much time, for how much time, for how much time a ball is in the air, a ball is in the air, कितनी देर तक बॉल एयर में है। तो हम निकाल रहे हैं v is equal to u plus A t लगा के। जब मैक्सिमम हाइट तक बॉल पहुंचेगी, जब मैक्सिमम हाइट तक बॉल पहुंच जाती है तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो जाती है, जीरो हो जाती है। तो जीरो, इनिशियल वेलोसिटी आपने निकाल ली है twenty root two metre per second. अच्छा एक्सेलरेशन कितना होगा नीचे की तरफ जी, तो ए की वैल्यू मैंने माइनस जी ले ली है, is equal to minus ten metre per second square. हमको टाइम निकालना है, यहाँ से हम टाइम निकाल सकते हैं। तो ten t is equal to twenty root two, ये काटा, कितना आ गया, टी की वैल्यू आ गई टू रूट टू। लेकिन ये तो टाइम ऑफ असेंट है, जाने का टाइम है। टी वन जो टाइम है वो जाने का टाइम है। T one T one time में बॉल आपकी कहाँ पहुंच रही है, मैक्सिमम हाइट तक पहुंच रही है। लेकिन हमको चाहिए है finding for how many how much time a ball is in the air. तो इसको आपको क्या करना पड़ेगा, two times of T one करना पड़ेगा। तो आंसर कितना आ जाएगा, फोर रूट टू सेकेंड्स। इतने टाइम के लिए आपकी बॉल क्या है, हवा में है। Time of flight, time of flight, इतनी देर के लिए बॉल आप क्या है भैया, आपकी हवा में है, ठीक है। इसका करें क्या, देखो एक बॉल आपने फेंकी, दूसरी एक बॉल आपने फेंकी, वो बॉल नीचे आ रही है कितने टाइम में, four root four root two second में, है ना। तो जैसे ही आपने एक बॉल फेंकी, समझ रहे हो, हाथ को आपको इस तरीके से एडजस्ट करना है कि आपके हाथ में दो बॉल रहे, समझ रहे हो। तो एक दो, ये दो बॉल आपके हाथ में है, और जो दूसरी बॉल जो दो हवा में है वो इस तरीके से होनी चाहिए कि सबके बीच में क्या हो भैया, इक्वल गैप गैप मेंटेन हो। क्या, चारों बॉल, दो बॉल अगर आपके हाथ में है तो दो बॉल हवा में इस तरीके से होनी चाहिए कि चारों बॉल के बीच में जो गैप है वो मेंटेन रहे, बराबर रहे। तो हम क्या टाइम इंटरवल करेंगे भैया, टोटल टाइम है फोर रूट टू का। तो अगर मैं इसको चारों बॉल में इक्वली डिवाइड कर दूं तो एक एक इक्वल डिस्टेंस मेंटेन हो जाएगा, क्योंकि चारों बॉल को आप किस वेलोसिटी से फेंक रहे हो, यू से ही फेंक रहे हो। ये बॉल आई आपने यू से फेंकी, बॉल आई यू से फेंकी, बॉल आई यू से फेंकी, बॉल आई यू से फेंकी। चारों बॉल के लिए इनिशियल वेलोसिटी क्या है, सेम है। चारों बॉलों पर लगने वाला एक्सेलरेशन क्या है, सेम है। तो भैया मैं ये कोशिश कर रहा हूं कि अगर एक बॉल का टाइम आ गया कि वो हवा में कितनी देर है, उसको अगर मैं चार पार्ट में डिवाइड कर दूं तो एक अच्छा रेगुलर टाइम इंटरवल आ जाएगा। हाँ सर आ जाएगा कि नहीं, तो उसमें अच्छा रेगुलर डिस्टेंस मेंटेन रहेगा। तो मेरे हिसाब से मैं ये बोलता हूं, मेरे हिसाब से मैं बोलता हूं <clears throat> Time interval, time interval, interval to maintain, time interval to maintain proper distance, to maintain proper distance is nothing but 2 times of t1 by 4, 2 times of t1 by 4 यानी कि 4 root 2 divide by 4 यानी कि 1.41 second, 1.41 second is your answer. Clear? हाँ सर क्लियर, एकदम क्लियर। बहुत बढ़िया, अच्छा क्वेश्चन था, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं। A particle starts from the origin with a velocity of 10 meter per second and moves with a constant acceleration till the velocity increases to 50 meter per second. Okay. At that instant, the acceleration is suddenly reversed. What will be the velocity of the particle when it returns to the starting point? क्या बोल रहा है, समझने की कोशिश करना है। क्या बोल रहा है, समझने की कोशिश करना है। अरे डायग्राम मेरे भाई, डायग्राम मेरे भाई। हाँ, यहाँ से हमने स्टार्ट किया, ये हमारा इनिशियल पॉइंट है। जब आपने स्टार्ट किया तो इनिशियल वेलोसिटी कितनी थी, 10 मीटर पर सेकेंड की थी, ठीक, 10 मीटर पर सेकेंड की, और कांस्टेंट एक्सेलरेशन से आप चल रहे थे, और जब आपकी बॉल यहाँ पर पहुंची तो उसकी वेलोसिटी कितनी हो गई, 50 मीटर पर सेकेंड की हो गई, ठीक है ना। अब इस इंस्टेंट पर क्या हुआ, एकदम से जो एक्सेलरेशन था वो पलट गया, एकदम से एक्सेलरेशन क्या कर गया भाई, पलट गया, ठीक है, एकदम से एक्सेलरेशन पलट गया। तो यहां से अब आपकी बॉल कहाँ मूव करने लगी, इस डायरेक्शन में मूव करने लगी, ठीक है ना, ओके। और बोला है कि जब स्टार्टिंग पॉइंट में पहुंच जाएगी तो उसकी वेलोसिटी क्या होगी, तो उसने बोला है एकदम से पलटी है, तो यहां पर भी वेलोसिटी कितनी हो गई भाई, 50 मीटर पर सेकंड, पलट गई ना, एकदम से यहां से पलट गई तो वेलोसिटी यहां कितनी हो गई, 50 मीटर पर सेकंड हो गई। अच्छा, <clears throat> व्हाट विल बी द, नहीं वेलोसिटी तो वही है, ओके ओके ओके, एक सेकंड एक सेकंड, मैंने क्वेश्चन शायद उल्टा पढ़ लिया। वो बोल रहा है कि एक्सेलरेशन की डायरेक्शन पलट गई है, एक्सेलरेशन की डायरेक्शन पलट गई है, है ना, यहाँ पर ये 50 मीटर पर सेकंड है, ठीक। तो मुझे बताओ कि अगर वो जब स्टार्टिंग पोजीशन तक पहुंचेगा, है ना, अब धीरे धीरे करके इसकी वेलोसिटी कम होगी, धीरे धीरे करके इसकी वेलोसिटी कम होगी, और उसके बाद ये पीछे मूव करना चालू करेगा और उसके बाद इनिशियल पॉइंट तक वापस आ जाएगा। ये इनिशियल पॉइंट था, ये फाइनल पॉइंट था। यहाँ 50 हुई, यहाँ 50 मीटर पर सेकंड वेलोसिटी पहुंची, और जैसे ही 50 पहुंची वैसे एक्सेलरेशन का डायरेक्शन पलट गया। तो अब क्या होगा, धीरे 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 वेलोसिटी कम होगी और उसके बाद घूमकर बॉल आएगी इनिशियल पॉइंट पर। तो वो पूछ रहा है कि यहाँ पर बताओ वेलोसिटी कितनी हो जाएगी, यहाँ पर बताओ वेलोसिटी कितनी हो जाएगी। तो मैंने कहा चलो इक्वेशन बनाते हैं यार जो मुझे आता है। पहले पार्ट के लिए मैंने इक्वेशन बनाई, आइए मैंने क्या बोला, मैंने ये बोला कि v square minus u square is equal to two times of acceleration into s. Final velocity है 50 का स्क्वायर, इनिशियल वेलोसिटी है 10 का square into two times of a नहीं पता, एस नहीं पता। ठीक, इक्वेशन नंबर वन। इस पार्ट के लिए इक्वेशन बनाते हैं। ध्यान से सुनना, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूँ। फाइनल वेलोसिटी क्या होगी मुझे नहीं पता, वो मुझे निकालनी है। वी स्क्वायर माइनस किस वेलोसिटी से हमने देखा कि एक्सेलरेशन पलट गया है, 50 से, initial velocity 50 is equals to two times of acceleration की डायरेक्शन हो गई है अपोजिट, और डिस्प्लेसमेंट भी कितना हो जाएगा भाई अपोजिट, क्योंकि आप पहले धीरे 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 यहाँ चलोगे और फिर आप फाइनल वहाँ पहुँच जाओगे, तो डिस्प्लेसमेंट क्या हो जाएगा, इनिशियल से फाइनल पॉइंट में माइनस हो जाएगा। ठीक है, तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया। तो यहाँ पर देखिए वी स्क्वायर माइनस पचास का स्क्वायर किसके बराबर आ गया, ट्वाइस ऑफ ए एस के बराबर, इक्वेशन नंबर टू। अब ये टू एस इसके बराबर है, ये टू एस इसके बराबर है, इन दोनों को क्या कर दो, इक्वेट कर दो। तो फिफ्टी का स्क्वायर माइनस टेन का square is equal to v square minus पचास का स्क्वायर। ठीक, ये पचास का स्क्वायर इधर आया तो टू टाइम्स ऑफ पचास का स्क्वायर हो गया, हो गया कि नहीं हो गया, माइनस दस का square is equal to v square. पचास का स्क्वायर, ठीक, पचास का स्क्वायर, पचास का स्क्वायर पच्चीस सौ, ठीक है। यहाँ पर आप करोगे तो ये आ जाएगा forty nine hundred is equal to v square, यानी कि वी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, सेवेंटी मीटर पर सेकेंड। आंसर कितना आ गया, seventy metre per second. Next question पे चलेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है, body thrown upward with some velocity reaches the maximum height of 50 metre, another body with double the mass thrown up with four times the initial velocity will reach the maximum height. यार मैक्सिमम हाइट पर जो पहुँचने का फॉर्मूला होता है वो होता है यू स्क्वायर बाई टू, जिसमें कहीं मास का टर्म नहीं है, कोई मास का टर्म नहीं है, कोई मास का टर्म नहीं है, का मतलब इंडिपेंडेंट ऑफ मास है भाई, ये नहीं है। फिर क्या करें, फिर क्या करें, लेकिन उसने साथ साथ एक कंडीशन और दी है कि दूसरी बार जब आप फेंक रहे हो तो four times of initial velocity फेंक रहे हो, ठीक है। तो H two is equals to four times of initial velocity upon four times of initial velocity upon two g, तो बस खत्म। अरे जी ओ जी लो जी सुनो जी, मैं हूँ मन मौजी, करता हूँ मैं जो वो तुम भी करो जी। वन टू का फोर, फोर टू का one, my name is Lakhan, my name is Lakhan, सजनों का सजन मेरा नाम है लखन। अरे हाइट भी दी है, अच्छा पचास मीटर की हाइट दी हुई तो मल्टीप्लाई कर दो भाई, सिक्सटीन इंटू पचास, सिक्सटीन इंटू पचास यानी कि सोलह पंचे अस्सी, एट हंड्रेड मीटर्स। कितनी आ गई एच टू की वैल्यू, एट हंड्रेड मीटर्स। ये लो भाई, <clears throat> क्लियर। नेक्स्ट क्वेश्चन, From a balloon rising vertically upward at 6 meter per second. अरे बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन यार, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन, बहुत ही बढ़िया क्वेश्चन। आओ सॉल्व करेंगे इसको। A balloon rising vertically upward at 6 meter per second, a stone is thrown up at 16 meter per second relative to the balloon. पहले तो बलून बनाएंगे, बहुत बेकार बलून सर, अब सही, अब सही, अब सही सर। यह है बलून, ठीक। ये क्या कर रहा है, ऊपर की तरफ जा रहा है। वेलोसिटी ऑफ बलून दी हुई है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, कितनी कितनी दी है, 6 मीटर पर सेकेंड, और ये ऊपर की तरफ जा रहा है। साथ ही साथ ये बोला गया है कि इस बलून से क्या फेंका गया है, 16 मीटर पर सेकेंड से रिलेटिव टू बलून स्टोन फेंका गया है। मतलब यहां से एक स्टोन फेंका गया है ऊपर की तरफ, ऐसा है क्या? हाँ ठीक है। वेलोसिटी ऑफ स्टोन दी है विद रिस्पेक्ट टू बलून और वो कितनी हो गई है, 16 मीटर पर सेकेंड हो गई है, ठीक, okay. Its velocity with respect to ground after 2 seconds, दो सेकेंड बाद उसकी velocity with respect to ground क्या होगी ये बोला जा रहा है, ठीक है। इसकी velocity with respect to ground क्या होगी after 2 seconds, velocity of stone with respect to ground after 2 seconds, after 2 seconds. आपको यहां पर दिया है velocity of stone with respect to balloon. मैंने कहा सुनो ना, इसको velocity of stone with respect to balloon को आप velocity of stone with respect to ground करके बताओ ना जरा। Velocity of stone with respect to ground कैसे करेंगे? आपको मूविंग फ्रेम से उठकर ग्राउंड फ्रेम में आना है। देखो मूविंग फ्रेम से उठकर, मूविंग फ्रेम से उठकर आपको कहां आना है, मूविंग फ्रेम से उठकर आपको ग्राउंड फ्रेम में आना है। कहां आना है? ग्राउंड फ्रेम में आना है। मूविंग फ्रेम से उठ के आपको कहां आना है? ग्राउंड फ्रेम में आना है। तो मैंने आपको क्या बताया था, जिस मूविंग फ्रेम से उठकर आप ग्राउंड फ्रेम में आ रहे हो उसी मूविंग फ्रेम की वेलोसिटी एज इट इज आप ऐड कर दोगे। तो आपका मूविंग फ्रेम क्या है? आपका मूविंग फ्रेम है बलून। आप बलून से ग्राउंड पर आ रहे हो, बलून से आप ग्राउंड पर आ रहे हो, तो आप बलून की वेलोसिटी जो विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड है उसको एज इट इज ऐड कर दो किसमें? स्टोन में। क्या कर दो? एज इट इज ऐड कर दो स्टोन में। तो लो भैया मैंने एज इट इज ऐड कर दी बलून की वेलोसिटी स्टोन में। तो ये कितना हो गया? 16 प्लस छः इज इक्वल्स टू 22 मीटर पर सेकेंड। कितना आ गया? 22 मीटर पर सेकेंड। आप ऐसा भी कर सकते हो, देखो velocity of stone with respect to balloon आपको पता है, तो आप निकालोगे velocity of stone with respect to ground minus velocity of balloon with respect to ground. आपको velocity of stone with respect to ground चाहिए तो velocity of stone with respect to balloon कितनी दी गई है? 16 मीटर पर सेकेंड प्लस उसमें कर दो 6 मीटर पर सेकेंड, तो velocity of stone with respect to ground आपको मिल गई कितनी? 22 मीटर पर सेकेंड। देखो चाहे फॉर्मूले से कर लो चाहे कॉमन सेंस से कर लो, आंसर सही आ रहा है, सेम आ रहा है। अच्छा अब देखो velocity of stone with respect to ground आ गई। वो बोल रहा है कि velocity of stone with respect to ground आपके पास दो सेकंड बाद क्या होगी ये पता करो। तो दो सेकंड पहले आपके पास velocity of stone with respect to ground before two seconds कितनी आई है? बिफोर टू सेकेंड्स कितनी आ गई है? 22 मीटर पर सेकेंड।
ठीक है, ध्यान से देखना। हम निकाल रहे हैं final velocity of stone with respect to ground is equal to initial velocity of stone with respect to ground plus a into t. ध्यान से सुनना, इनिशियल वेलोसिटी यानी कि दो सेकंड पहले जो वेलोसिटी थी वही आपकी वेलोसिटी इनिशियल बन जाएगी स्टोन की विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। ठीक है, जैसे ही आप अपने स्टोन को बलून से बाहर फेंकोगे, जैसे ही आप अपने स्टोन को बलून से बाहर फेंकोगे, आप उस पर ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लगने लगेगा भाई, क्योंकि बलून से तो वो बाहर चला गया, बलून से तो वो बाहर चला गया, तो उस पर ग्रेविटी एक्ट करने लग जाएगी। ठीक है, तो ये हो गया कितना 22 माइनस ए की वैल्यू कितनी हो जाएगी जी इंटू टी, दो सेकंड पूछा है तो उसको यहाँ पर पुट कर दो टू, ये हो जाएगा 22 माइनस टेन इंटू टू कितना हो जाएगा ये बाईस माइनस बीस is two metre per second. Velocity of stone with respect to ground after two second, after two second दो मीटर पर सेकेंड आंसर आ गया। क्लियर है? बहुत बढ़िया, बहुत मजा आया, शानदार शानदार शानदार। Next, A particle starts from rest at t is equals to 0 and moves in a straight line with an acceleration shown below. Velocity of the particle at t is equals to 3 seconds. Velocity of the particle at 3 is equal to 3 second. देखो हम जानते हैं कि dv by dt जो होता है वो एक्सेलरेशन के बराबर होता है। इसका क्या मतलब हुआ, dv is nothing but a dt, मतलब एरिया अंडर AT ग्राफ आपको क्या देता है, चेंज इन वेलोसिटी देता है। एरिया अंडर AT ग्राफ आपको क्या देता है, चेंज इन वेलोसिटी देता है। ठीक है, तो अगर मैं जीरो से लेके तीन सेकंड तक एरिया अंडर द ग्राफ निकाल लेता हूं पूरा, तो क्या मुझे चेंज इन वेलोसिटी मिल जाएगी? हाँ सर बिल्कुल मिल जाएगी। मतलब आप ये बोल सकते हो total area from zero to three seconds आपको क्या देगा, change in velocity from v three minus v one या v three minus v zero देगा क्या? हाँ सर बिल्कुल देगा। टोटल एरिया बताओ कितना होगा, इसका एरिया कितना होगा, पांच इंटू एक, फाइव इंटू वन, ठीक, इसका होगा माइनस में, ये कितना है माइनस फाइव, मतलब माइनस मत कर देना, माइनस लिख दिया है तो five into one, five into one, ठीक है। फिर उसके बाद प्लस में माइनस ये वन इंटू फाइव, तो ये हो जाएगा फाइव इंटू वन, ये कट गया, ये कट गया, कितना आ गया पाँच आ गया। अब आप देखो v three minus v three पे वेलोसिटी निकालनी है हमको, अरे मतलब t is equal to three second पे वेलोसिटी निकालनी है, t is equal to zero, t is equal to zero पे वेलोसिटी क्या है भैया, जीरो है, तो इज इक्वल टू हम लिखेंगे फाइव, तो आंसर कितना आ जाएगा v three is equal to five metre per second आ गया। समझ रहे हो? हाँ सर, तो एक पॉजिटिव था, एक नेगेटिव था, एक बच गया, आंसर आ गया पांच मीटर पर सेकेंड।
क्लियर है? हाँ सर एकदम क्लियर है, परफेक्ट है। आ जाओ आगे बढ़ते हैं। तो फिर कंसेप्ट तो बहुत सिंपल था। Next, a train of 200 metre long travelling at 50 metre per second overtakes another train 130 metre long travelling at 30 metre per second. Time taken by the first train to pass the second train. ऐसा क्वेश्चन हम कर चुके हैं, आपके लिए ये होमवर्क है, आपको ये क्वेश्चन खुद सॉल्व करना है। बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, ऐसे क्वेश्चन आप कर चुके हो मेरे साथ। Next question, the distance between two trucks moving towards each other is decreasing at the rate of 10 metre per second. अच्छा, दो ट्रक है, एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, ये ट्रक है इसकी वेलोसिटी है v1, ये दूसरा ट्रक है इसकी वेलोसिटी है v2। ये दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं, ऐसे आ रहे हैं कि इनके बीच की जो डिस्टेंस है it is decreasing at the rate of 10 metre per second, it is decreasing at the rate of 10 metre per second. अच्छा, <clears throat> अगर मैं रिलेटिव वेलोसिटी निकालना चाहूँ, मैंने आपको क्या बोला है कि अगर आप अपोजिट डायरेक्शन में वेलोसिटीज होती हैं तो रिलेटिव वेलोसिटी हमेशा ऐड हो जाती है। देखो ना, अगर मैं निकालूं velocity of one with respect to two, तो वो क्या होगा, velocity of one minus velocity of one minus इसके अपोजिट में है तो आप क्या लिखोगे, माइनस ऑफ we to, तो ये कितना हो जाएगा v one plus v two. ये वेलोसिटी क्या है भैया, रिलेटिव वेलोसिटी है, एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं। इससे क्या हो रहा है, इनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कम हो रहा है at the rate of 10 metre per second. तो ये भी एक टाइप की वेलोसिटी ही दी गई है, है ना। तो यहाँ पर आपको एक्चुअल में दिया हुआ है v one plus v two is equal to ten metre per second. ये क्या है, this is velocity of one with respect to two, this is velocity of one with respect to two दी है 10 मीटर पर सेकेंड। अरे भाई दोनों एक दूसरे की तरफ आ रहे हैं 10 मीटर पर सेकेंड से उनके बीच की डिस्टेंस कम हो रही है, तो मैंने क्या कर दिया है, टू पर बैठ के, टू पर बैठ के दूसरे वाले ट्रक, ट्रक को क्या बना लिया, ऑब्जर्वर बना लिया। और दूसरे वाले ट्रक को मैं जैसे ही ऑब्जर्वर बनाता हूं तो वो किस पर आ गया, रेस्ट पर आ गया। अब भाई दोनों ट्रक एक दूसरे की तरफ आए, या मैं एक ट्रक पर बैठ जाऊं और उसको रेस्ट पे ले आऊं और दूसरे ट्रक को आने दूं, एक ही बात है ना। तो वही चीज मैंने बोली है, velocity of one with respect to two is equal to ten metre per second. कोई दिक्कत नहीं सर। दूसरी बात क्या बोली है, जब वो सेम डायरेक्शन में चल रहे हैं we one we to, देखो ये लिखा है, if these trucks travel with the same speed in the same direction, the separation increasing at the rate of 5 meter per second. तो फिर अगर मैं v1 with respect to 2 निकालूं, अब मैं फिर 2 पर जाकर बैठ जाऊं और 2 को सेकंड वाले ट्रक को रेस्ट पर ले आऊं, तो मैं देख रहा हूं कि जो इनके, इनके बीच का सेपरेशन है वो क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, ठीक है ना। तो एक्चुअल में आपको क्या दी है, v1 with respect to 2 दिया हुआ है, यानी कि v1 minus v2 दिया हुआ है, और ये दिया है 5 मीटर पर सेकेंड। ओके, क्या बोला है, <clears throat> the velocity of the trucks are, velocity of the trucks are, ठीक है। तो लो भाई पहली इक्वेशन है v1 plus v2 is equal to 10, दूसरी इक्वेशन है v1 minus v2 is equal to 5। इन दोनों को क्या कर दो भाई, ऐड कर दो, इन दोनों को ऐड कर दो, ये इससे कट जाएगा, कितना आ जाएगा, twice of v1 is equal to 15, तो v1 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 7.5 मीटर पर सेकेंड, ठीक। और v2 की वैल्यू कितनी आ जाएगी, 2.5 मीटर पर सेकेंड। लो आंसर आ गया।
समझे? क्वेश्चन को बोलने का तरीका थोड़ा सा अलग था। वो बोल रहा था कि जब दोनों एक दूसरे के पास में आ रहे हैं, ऐसे ऐसे एक दूसरे के अपोजिट डायरेक्शन में है, तो उनके बीच का जो डिस्टेंस है, उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो 10 मीटर पर सेकंड से कम होता जा रहा है। तो दोनों पास आ रहे हैं। मैंने कहा दोनों को पास मत लाओ, एक पर मैं जाकर बैठ जाता हूँ। तो मैं एक बार जिसकर जाकर बैठा उसको मैंने ऑब्जर्वर बना दिया, उसको मैं रेस्ट पर ले आया, तो सिर्फ ये ट्रक उसके पास आ रहा है। मतलब इसकी वेलोसिटी विद रिस्पेक्ट टू मैं ये देख रहा हूँ। समझ में आई बात? हाँ। सेकंड केस में मैंने वैसे ही किया, दोनों ट्रक एक ही डायरेक्शन में जा रहे थे। मैंने कहा भाई दोनों चल रहे हैं, इससे बेटर है कि मैं एक पर जाकर बैठ जाऊं और उसको रेस्ट पर ले आऊं। तो velocity of one with respect to two मैंने किया, तो वहां पर वेलोसिटी कितनी आ गई, रिलेटिव वेलोसिटी पांच मीटर पर सेकंड। बस खत्म बात, आंसर आ गया। चलिए बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, अच्छा क्वेश्चन था। Next question, a bus is moving with a speed of 10 meter per second on a straight road. A scooterist wishes to overtake the bus in 50 seconds. ठीक है, समझेंगे। A bus is moving with a speed of 10 meter per second. बस बना दूं, हम्म, बस, ये बस है। Bus is moving with a speed of 10 meter per second. Bus is moving with a speed of 10 meter per second on the straight road. A scooterist wishes to overtake the bus in 50 seconds. Scooterist, scooterist, scooterist. ये स्कूटरिस्ट बना दूं क्या मैं? साइकिल बना देता हूं मैं, चलो बाइक बना दूं क्या? ठीक, ये स्कूटरिस्ट है, ये चाहता है क्या, overtake the bus in 50 second. ये चाहता है कि इसको ओवरटेक कर जाए, और कितना टाइम लगे इसको, टाइम लगे कितना, 50 सेकेंड्स। ठीक है, और क्या चाहता है भाई, और क्या गिवन है, if the bus is at a distance of 1 kilometre. अच्छा, यहां से कितनी डिस्टेंस पर आपकी बस है, 1 किलोमीटर पे। ठीक है, हम्म, ठीक है। With what speed should the scooterist chase the bus? Scooterist को चेज जो करना है बस को किस स्पीड से करें? अच्छा देखो मैंने आपको क्या बोला, ये भी चल रहा है किसी वी वेलोसिटी से, चलो मैं मान लेता हूं कि इसको चेज करना है तो किसी वी वेलोसिटी से तो उसको भागना पड़ेगा, किसी वी वेलोसिटी से तो उसको चलना पड़ेगा कि अगर इसको चेज करना है तो। हाँ, लेकिन अब भाई अब ये भी चल रहा है, ये भी चल रहा है, मजा नहीं आता, मुझे अच्छा नहीं लगता कि अगर दो चीज़ें चले, तो मैं एक को रेस्ट पे लाने की कोशिश करता हूँ। मैं अभी ग्राउंड से देख रहा था, मैं जाकर इसके फ्रेम पर बैठ जाऊंगा, इस पर बैठ जाऊंगा जाके, तो अब भाई मुझे इसको रेस्ट पे लाना पड़ेगा, ऑब्जर्वर बन गया ना ये, तो मुझे इसको रेस्ट पे लाना पड़ेगा। तो मैं क्या करूंगा, ये 10 मीटर पर सेकंड पे पलट के लगा दूंगा, ये 10 मैंने यहाँ लगा दिया, अब 10 इधर लगाया तो 10 मुझे इधर भी लगाना पड़ेगा, ठीक है ना। तो अब ये रेस्ट पर आ गया, ये रेस्ट पर आ गया, ये इससे 1 किलोमीटर दूर है, बताओ इसको कितनी वेलोसिटी चाहिए कि ये यहां तक 50 सेकंड में पहुंच जाए। खत्म बात, खत्म बात। डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस कितना है, डिस्टेंस है 1000 मीटर।
टाइम कितना दिया है पहुँचने के लिए? 50 सेकेंड। रिलेटिव वेलोसिटी कितनी है? रिलेटिव वेलोसिटी कितनी है? Velocity of scooterist with respect to bus कितनी है बताओ? इस साइड ही जाना है ना, तो v माइनस टेन हो जाएगी। ठीक है सर, v माइनस टेन। चलो वेरी गुड। तो मुझे बताओ कि कितना होगा v माइनस टेन की वैल्यू, v की वैल्यू कितनी होगी? तो speed is equal to distance upon time. Time कितना है? 50 सेकेंड। 50 को इधर ले जाओ तो फिफ्टी वी माइनस पाँच सौ इज इक्वल्स टू हज़ार। ठीक, कितना आ गया ये? Fifty v is equals to पंद्रह सौ, ये जीरो से ये जीरो कट गया, ये आ गया तीस, तो v की वैल्यू आ गई thirty metre per second, thirty metre per second. ये आ गया आपका आंसर। नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन, अच्छा ये क्वेश्चन तो हमने किया हुआ है, आपको बन जाएगा। अच्छा क्वेश्चन था, कर लिया था हमने। Minus five metre per second square इसका एक्सेलरेशन आ जाएगा। इसके बाद from a building two balls A and B are thrown such that A is thrown upward and B downward with same velocity V A and V B. चलिए टावर बनाना पड़ेगा, बिल्डिंग बनानी पड़ेगी, एक बिल्डिंग ये, एक बिल्डिंग है, ठीक है ना। आ जाओ यहां से, ये जो है एक बॉल को फेंका गया है ऊपर, किससे, किससे फेंका गया भैया? विद द वेलोसिटी v, ठीक है ना। और दूसरी बॉल को इसी पर्टिकुलर हाइट के टावर से नीचे की तरफ फेंका गया है वेलोसिटी v। ऐसे केसेस हम देख चुके हैं वैसे, है ना। With same velocity v and v B are the velocity on reaching the ground. अच्छा, जब ये बॉल यहाँ पहुंच रही है नीचे, ये कैसे पहुंचेगी? ऐसे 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 करके नीचे पहुंचेगी, यहाँ पहुंच गई, तो इसकी वेलोसिटी बोली है वी ए है, और ये जब बॉल यहाँ पहुंचेगी तो इसकी वेलोसिटी बोली है वी बी है। तो बताओ वी ए और वी बी बराबर होंगे, अलग होंगे, क्या होंगे? यार हमको पता है, देखो ना ध्यान से देखो, इस पोजीशन पर जब आपकी बॉल पहुंचेगी, इस पोजीशन पर जब आपकी बॉल पहुंचेगी तो उसके पास इस डायरेक्शन में, नीचे के डायरेक्शन में कितनी वेलोसिटी होगी? ठीक उतनी ही वेलोसिटी होगी जितनी वेलोसिटी से ऊपर फेंका जा रहा है। हाँ कि ना? हाँ सर। तो आप ये देखो, ये केस अगर मैं इसको हटा दूं थोड़ी देर के लिए, इसको अगर मैं हटा दूं आपके जहन से, टाइम वाइम के बारे में बात नहीं की, सिर्फ वेलोसिटी पूछिए, अगर मैं जहन से आपके हटा दूं तो ये केस, ये केस आपको सेम नहीं लग रहा? लग रहा है कि नहीं लग रहा? हाँ सर बिल्कुल सही कह रहे हैं। तो हम बोलेंगे कि भैया जब नीचे पहुंचेगी ना आपकी बॉल, तो दोनों ही केस में वेलोसिटी क्या होगी? बराबर होने वाली है। V A is equals to V B. बहुत बढ़िया। Next question, next question, next question क्या है? Two spheres of same size, one of mass 2 kg and other another one of two another one of 4 kg are dropped simultaneously from the top of Qutub Minar, ठीक है, when they are at 1 meter above the ground, 1 meter above the ground, ये ग्राउंड है, इस ग्राउंड से एक मीटर ऊपर, कितना ऊपर? इस ग्राउंड से एक मीटर ऊपर ये एक बॉल है जो दो केजी की है और ये एक बॉल है जो तीन केजी की है, ठीक है ना। दोनों ही क्या है भाई, एक मीटर ऊपर है जमीन से, गिरने से एक मीटर ऊपर है। तो वो पूछ रहा है कि बताओ इन दोनों बॉल में क्या सेम होगा, मोमेंटम सेम होगा क्या? नहीं भाई, मोमेंटम में आता है मास का term, mass into velocity. Mass का टर्म आता है तो दोनों के मास अलग है तो मोमेंटम तो नहीं हो सकता। काइनेटिक एनर्जी, काइनेटिक एनर्जी में भी आता है मास का term half M V square, ये भी नहीं हो सकता। पोटेंशियल एनर्जी, पोटेंशियल एनर्जी के अंदर भी आता है मास का टर्म एम जी एच, तो ये भी नहीं हो सकता। तो आंसर क्या है? एक्सेलरेशन। एक्सेलरेशन दोनों पर बराबरी से लगेगा, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन लगेगा। बाकी तीनों चीज़ों में मास आता है तो यहाँ पर मास दोनों ही बॉडीज का अलग अलग है, तो यहाँ पर तीन ऑप्शन गलत है, एक ऑप्शन एकदम सही है। बहुत बढ़िया। नेक्स्ट क्वेश्चन, आ एनसीईआरटी का क्वेश्चन है ये आपके एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है, एनसीईआरटी बुक का क्वेश्चन है, अच्छा क्वेश्चन है। On a long horizontally moving belt, a child runs to and fro with a speed of 9 kilometer per hour with respect to belt. Velocity of child with respect to belt आपको दे दी गई है 9 किलोमीटर पर आवर, ठीक है। Between his father and mother, father इधर खड़े हैं भैया, ये खड़े हैं फादर और ये खड़े हैं मदर, ठीक है, 50 मीटर दूर। अच्छा, the belt moves with speed of 4 kilometre per hour. अच्छा, velocity of velocity of belt आपको दे दी है with respect to ground 4 kilometre per hour, ठीक है। For an observer on a stationary platform, एक आदमी फालतू खड़ा हुआ है, एक आदमी प्लेटफॉर्म पर फालतू खड़ा हुआ है, वो यही देख रहा है बच्चे को भागते हुए, ठीक है ना, क्योंकि क्वेश्चन बनाना था फिजिक्स का, क्योंकि क्योंकि क्वेश्चन बनाना था फिजिक्स का, इसलिए वो फालतू खड़े होकर देख रहा है। For an observer on a stationary platform, the speed of the child running in the direction of motion of the belt, running in the direction of motion of the belt. Child भाग रहा है किस डायरेक्शन में? जिस डायरेक्शन में बेल्ट चल रहा है। तो हमको क्या निकालना है भाई? Fine station the speed of the, अच्छा अच्छा ठीक है, हमारा जो इंसान है वो स्टेशनरी है, वो ज़मीन से खड़ा होकर देख रहा है, तो हमको वेलोसिटी ऑफ चाइल्ड निकालनी है विद रिस्पेक्ट टू ऑब्जर्वर, यानी विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। हमको वेलोसिटी ऑफ चाइल्ड निकालनी है विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड। अब देखो वही बात, कहाँ से उठ के कहाँ जा रहे हो आप? आप बेल्ट पे थे, बेल्ट के रिस्पेक्ट से उठकर कहाँ जा रहे हो? स्टेशनरी ऑब्जर्वर के पास। आप बेल्ट से उठकर, मूविंग फ्रेम से उठ के कहाँ जा रहे हो? ग्राउंड फ्रेम में। फिर वही बात, आप मूविंग फ्रेम से ग्राउंड फ्रेम में जा रहे हो, आप मूविंग फ्रेम से ग्राउंड फ्रेम में जा रहे हो, मूविंग फ्रेम से आप ग्राउंड फ्रेम में जा रहे हो। तो क्या करते हैं, जिस मूविंग फ्रेम से आप उठकर ग्राउंड फ्रेम में जा रहे हो उस मूविंग फ्रेम की वेलोसिटी आप सारे ऑब्जेक्ट में ऐड कर देते हो। आपको किसकी चाहिए है? चाइल्ड की वेलोसिटी चाहिए ना विद रिस्पेक्ट टू ग्राउंड, तो आप मूविंग फ्रेम की वेलोसिटी एज इट इज किसमें ऐड कर दो? चाइल्ड की वेलोसिटी में ऐड कर दो। तो चाइल्ड की वेलोसिटी कितनी थी? 9 किलोमीटर पर आवर। आप मूविंग फ्रेम से उठकर जाने वाले हो ग्राउंड फ्रेम में। तो क्या करो, ये वाली जो वेलोसिटी है इसमें सीधे सीधे जो बेल्ट की वेलोसिटी वो ऐड कर दो, plus four kilometre per hour add कर देंगे तो कितना आ जाएगा, कितना आ जाएगा, थर्टीन किलोमीटर पर आवर। आंसर है थर्टीन किलोमीटर पर आवर। जिनको फॉर्मूले से करना हो वो फॉर्मूले से भी कर सकते हैं, कोई बड़ी बात नहीं है, बड़ा आसान है, कुछ भी टफ इसमें नहीं है। क्लियर है बात? हाँ सर एकदम क्लियर है। चलिए आगे बढ़े, चलो भाई आगे बढ़ते हैं। और आगे बढ़ने के लिए कुछ नहीं है, यहाँ पर हमारे 50 क्वेश्चन होते हैं कंप्लीट हो गए हैं क्या? हाँ 50 क्वेश्चन होते हैं कंप्लीट। आपको पता है Magnet Brains की अपनी वेबसाइट है magnet brains dot com नाम से, जिसका वेब पेज आपको ऐसे देखने को मिलेगा। आप जैसे यहाँ पर जाएंगे तो जितना कंटेंट यूट्यूब पर अवेलेबल है उतना कंटेंट यहाँ पर हमने सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट आपको वहाँ पर भी अवेलेबल है, यहाँ पर भी आपको दे दिया है। यहाँ पर डिस्ट्रैक्शन की कोई गुंजाइश नहीं है क्योंकि यहाँ पर सिर्फ पढ़ाई की चीज़ें अवेलेबल हैं। जैसे ही आप यहाँ आएंगे आपको देखिए NEET का एक वो दिखेगा, ऑप्शन दिखेगा, आप NEET पर जाएंगे, क्लिक करेंगे तो मेरा पढ़ाया हुआ कंटेंट, मैम का पढ़ाया हुआ कंटेंट आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर आपका मन है कि फिजिक्स के लेक्चर देखते हैं तो आप फिजिक्स पे क्लिक करेंगे तो हर चीज़ मेरी पढ़ाई हुई यहाँ पर आपको लाइन बाय लाइन दिख जाएगी, भले वो लेक्चर हो या उसकी डीपीपी हो। अगर आपको लेक्चर देखने का मन है आप उस पर क्लिक करेंगे तो मैं पढ़ाता हुआ आपको दिख जाऊंगा। आपको पता है कि हमारी आइडियोलॉजी है, हम कंप्लीटली फ्री एजुकेशन देने में बिलीव करते हैं। फ्री का मतलब ये नहीं है कि कंटेंट से कॉम्प्रोमाइज़ किया गया हो, कंटेंट एकदम टॉप नॉच आपको प्रोवाइड किया जाता है। बदले में हम आपसे थोड़ा प्यार, थोड़ा सपोर्ट चाहते हैं, वो आप हमें दे सकते हैं वीडियोस को लाइक करके, channel Magnet Brains IIT JEE NEET को सब्सक्राइब करके और जितना ज़्यादा हो सके वीडियोस को शेयर करके। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक सावधान रहिए, सतर्क रहिए, पढ़ते रहिए। Thank you very much.